Prithvi ki antarik sanrachana. कल मैंने आपको बताया था कि जब हम एक शब्द यूज करते हैं इंग्लिश में फिजिकल Geography और हिंदी में बोलते हैं भौतिक भूगोल, तो जो भौतिक भूगोल है वह काफ़ी वास्ट है। उसमें हम लोगों ने कल चार यूनिट को रखा था। पहला जो यूनिट था उसका नाम था जियोमॉर्फोलॉजी, जिसको हिंदी में बोलते हैं भू आकृति विज्ञान, जिसमें हम ये देखते हैं कि पृथ्वी के किसी हिस्से में कौन-कौन सी आकृतियां बनी हैं, कैसे बनी हैं, उनके बनने के कारणों पर हम विचार करते हैं, क्योंकि उन कारणों से ही पृथ्वी की आकृतियां हमें समझ में आती हैं। फिर मैंने कहा था कि जब हम जियोमॉर्फोलॉजी कंप्लीट कर लेंगे, अर्थात भू आकृति विज्ञान कंप्लीट कर लेंगे, तो हमारा सेकंड यूनिट जो होगा वह होगा ओशनोलॉजी, जिसको हिंदी में बोलते हैं समुद्र विज्ञान। उसमें हम ओशन के विषय में डिस्कशन करेंगे। उसके बाद जो तीसरा यूनिट होगा वह होगा क्लाइमेटोलॉजी, अर्थात जलवायु विज्ञान। और फिर उसके बाद हम अंत में करेंगे बायोज्योग्राफी, जिसको हम बोलते हैं जैव भूगोल। तो मैंने आपको कहा था कि एक तरफ से हम आगे बढ़ेंगे और हम प्रत्येक टॉपिक को समझते हुए आगे बढ़ेंगे, क्योंकि हमारी Geography में एक कहावत कही जाती है कि अगर आप सभी टॉपिक को, सभी चैप्टर को एक दूसरे से जोड़कर पढ़ते हैं तो आप भूगोल पढ़ते हैं, और अगर आप सभी चैप्टर को अलग-अलग करके पढ़ते हैं तो आप गोल-गोल पढ़ते हैं। तो हम लोग गोल-गोल पढ़ेंगे तो हम लोग क्या होंगे, गोल-गोल चक्कर लगाने लगेंगे। इसलिए हमें भूगोल पढ़ना है। तो आज जो हमारा पहला चैप्टर स्टार्ट हो रहा है वह है पृथ्वी की आंतरिक संरचना। मैंने कल इस चैप्टर को स्टार्ट करने का प्रयास किया था, आप में से बहुत से लोग कल की क्लास में थे, लेकिन आपको पता है कि ये चैप्टर स्टार्ट होते ही पता नहीं क्या था कि इंटरनेट में इतनी ज़्यादा दिक्कतें आई कि क्लास को रोकना पड़ गया था। इसलिए आज मैं इस चैप्टर को स्टार्टिंग से बताऊंगा। हाँ, ये जरूर है कल इतना समय नहीं लेंगे, हम तेजी के साथ आगे बढ़ेंगे, लेकिन जो लोग आज पहले दिन भी या पहली बार इस क्लास में होंगे उनको भी टॉपिक समझ में आएगा, यह मेरी जिम्मेदारी है। ठीक है, तो आइए हम अपना चैप्टर स्टार्ट करते हैं। इसका नाम है पृथ्वी की आंतरिक संरचना। अर्थात जो हमारी पृथ्वी है जिस पर हम लोग रहते हैं वह अंदर से कैसी है उसको हम जानने और समझने का प्रयास करेंगे। हमारा पहला प्रश्न होगा कि आखिर पृथ्वी अंदर से कैसी है, इसको हमें क्यों जानना हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। तो पहला आंसर इसका यही हो सकता है क्योंकि हमारे सिलेबस का पार्ट है। अगर सिलेबस का पार्ट नहीं भी होता और अगर ये चैप्टर ना भी रखा गया होता तो भी हमें इस चैप्टर को पढ़ना पड़ता। वह इस वजह से पढ़ना पड़ता क्योंकि जो भूकंप है, ज्वालामुखी की घटना है, ये दोनों पृथ्वी के अंदर से होती हैं। तो हमें भूकंप और ज्वालामुखी को समझने के लिए ये समझना होगा कि आखिर पृथ्वी के अंदर ऐसी कौन सी हलचल है, पृथ्वी के अंदर ऐसा क्या होता है जिसके वजह से भूकंप और ज्वालामुखी आता है। तो भूकंप और ज्वालामुखी को समझने के लिए हमें पृथ्वी की आंतरिक संरचना को समझना होगा।
हमें जितने भी खनिज मिलते हैं, मिनरल्स मिलते हैं, उनका जो मेन सोर्स माना जाता है वो पृथ्वी का आंतरिक भाग माना जाता है। अर्थात पृथ्वी के जिस सतह पर हम लोग रह रहे हैं, सतह पर तो हम हैं, लेकिन हमें ये देखना होगा कि पृथ्वी अंदर से कैसी है। अब इसको इसी रूप में समझिए कि हम जिस पृथ्वी पर हैं वो हमें गोल जरूर नजर आती है, लेकिन यह हमारी कल्पना का भी विषय हो सकता है कि आखिर हमारी जो पृथ्वी गोल है वो अंदर से कैसी है। क्या वह खोखली है जैसे कि कोई गेंद होता है, या फिर उसके अंदर कोई पानी भरा है, जैसा कि आपने बहुत से टॉफी और चॉकलेट वगैरह देखा होगा, ऊपर से ठोस रहता है, अंदर कोई लिक्विड रहता है, कोई फ्लूइड रहता है। या फिर हमें ये देखना होगा कि हमारी पृथ्वी बिल्कुल ठोस है, जैसे आप लोहे की एक गेंद लीजिए, एकदम ठोस, क्या ऐसी है? तो हमें इस पृथ्वी को देखना और समझना है। लेकिन हमारे साथ जो दिक्कत है वो ये है कि हमारी यह जो पृथ्वी है यह अंदर से कैसी है, है ना, इसको देखने और समझने के लिए हम डायरेक्ट अंदर नहीं जा सकते। डायरेक्ट अंदर इस वजह से नहीं जा सकते क्योंकि जब हम पृथ्वी में थोड़ी सी भी गहराई में जाते हैं तो हमें पता चलता है कि अधिक गहराई में प्रवेश करना संभव नहीं है। अर्थात ये देखिए, ये हमारा पृथ्वी का सबसे ऊपरी भाग, इसी पर हमारा घर है, खेत है, खलिहान है। लेकिन अगर हम ये सोचें कि सर हम क्या करते हैं, पृथ्वी के केंद्र तक ड्रिलिंग कर लेते हैं। ड्रिलिंग करने का मतलब है गड्ढा खोद लेते हैं और देख लेते हैं, जैसा कि मैंने कल भी आपसे ये प्रश्न पूछा था। तो आप कहेंगे कि सर ये सतह है और ये है पृथ्वी का केंद्र, जो कि सतह से 6370, और कल भी मैंने आपको बोला था कई जगहों पर 6371 किलोमीटर गहराई आपको देखने को मिल सकती किताबों में, अर्थात एक किलोमीटर का अंतर किताबों में बना रहता है। अभी अंतर कई कारणों से है, उस पर अभी हम बाद में बात करेंगे। हम मान लेते हैं कि हमारे सतह से अगर हम 6370 किलोमीटर की गहराई में हम गड्ढा खोदते चलें तो हम पृथ्वी के केंद्र तक पहुंच जाएंगे। और आप में से बहुत से लोगों का प्रश्न होगा कि सर हम चांद पर जा रहे हैं, मंगल पर जा रहे हैं, और क्या हम पृथ्वी के अंदर 6370 किलोमीटर की गहराई पर नहीं जा सकते हैं? हम लोगों ने तो पाताल लोक से लेकर हर चीज के विषय में जाना है, तो आप जा सकते थे अगर क्या होता, पृथ्वी सामान्य पिंड के रूप में होता, लेकिन पृथ्वी सामान्य पिंड के रूप में है ही नहीं। क्यों नहीं है? क्योंकि आगे मैं इस चीज को प्रूव करूंगा ऐसा क्यों होता है। बस अभी ये समझ लीजिए कि हम जब पृथ्वी में गहराई में जाते हैं तो प्रत्येक 32 मीटर की गहराई में क्या होता है, 1 डिग्री अर्थात 1 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ जाता है। अब इस रेशियो को अगर हम लें तो इसके हिसाब से लगभग प्रत्येक 100 मीटर की गहराई पर टेम्परेचर कितना होता है, 3 डिग्री सेल्सियस बढ़ जाता है। और इसी रेशियो को आगे बढ़ाएं तो हमें पता चलेगा प्रत्येक 1 किलोमीटर की गहराई में, यहां पर ध्यान दीजिए, किलो गहराई को हम नीचे की तरफ दिखाते हैं, तो प्रत्येक एक किलोमीटर की गहराई में जब हम जाएंगे तो टेम्परेचर क्या होगा, लगभग 30 से लेकर 32 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ेगा। अब आप कल्पना कीजिए कि यहां से लेकर अगर आप 100 किलोमीटर की गहराई पर पहुंचने का प्रयास करें तो इस रेशियो से अगर हम देखें एक किलोमीटर की गहराई पर टेम्परेचर हो चुका है, मान लेते हैं सबसे मिनिमम 30 डिग्री सेल्सियस, तो 10 किलोमीटर की गहराई में औसतन तापमान कितना होगा, लगभग 300 डिग्री सेल्सियस, राइट, लगभग 300। अब बताइए क्या हमारे पास कोई ऐसा इक्विपमेंट है, कोई ऐसा जो है कि कैमरा है, कोई ऐसी मशीन है जो इतनी गहराई में जाकर हमें पृथ्वी के आन, जो है कि अंदर की चीजों की जानकारी दे सके? तो आप कहेंगे कि नहीं सर, हमारे पास ऐसा कोई डिवाइस नहीं है जो पृथ्वी की इस गहराई में जाकर क्या कर सके, हमें अंदर की जानकारी दे सके। इसका मतलब यह है कि पृथ्वी को अब हमें किसी अन्य तरीके से जानना होगा। अब यहां पर एक मैं एग्जाम्पल लेता हूं जिसके माध्यम से इस टॉपिक को आप एज्यूम कर पाएंगे कि हमें करना क्या है। अभी देखो गर्मी का समय है, तो गर्मी के समय हम क्या करते हैं, तरबूज लेने जाते हैं। तरबूज हम अपने हिसाब से बहुत प्यारा सा उठाते हैं, जो भारी भरकम सा ठोस सा लगता है, फिर भी हमें ये नहीं पता होता ये अंदर से मीठा होगा कि नहीं। तो आप दुकानदार से क्या कहते हो कि भैया ये अंदर से मीठा होगा कि नहीं, तो वो अगर कभी उसका मूड खराब होता है तो कह देता है मैं घुस के थोड़े बैठा हूं, देख लो, पहले ले लो फिर काट कर दिखा देंगे। फिर वो क्या करता है, आपने मान लेते हैं एक तरबूज लिया, फिर उसको वो क्या करेगा, उसका एक टुकड़ा काट कर ऐसे निकाल देता है, और टुकड़ा जब काट कर निकालता है बिल्कुल रेड कलर का होता है, उसमें से एक आपको चाकू से काट के एक पीस देता है। अगर जैसी मुंह के अंदर गया मिठास महसूस होती है तो आपको लगता है कि आपका चयन ठीक था, लेकिन अगर वह पानी जैसा निकला तो आप अपनी किस्मत पर पछताते हो और दुकानदार से दोबारा ना दोबारा इस तरबूज, ऐसा तरबूज दोबारा ना खरीदें, ऐसी कसम लेकर आप वहां से लौट आते हो। अब देखो तरबूज को तो हमने काट कर निकाल कर देख लिया, लेकिन यह अंदर से कैसा है कब पता चला? जब हमने इसका एक भाग निकाला। तो हम क्या पृथ्वी का कोई भाग निकाल सकते हैं? क्या हम पृथ्वी का कोई ऐसे एक भाग निकाल सकते हैं? तो कहेंगे इस पॉसिबल ही नहीं है। लेकिन फिर भी हमें जानना जरूर है कि पृथ्वी अंदर से कैसी है। अब देखो डायरेक्ट हम जा नहीं सकते, पृथ्वी का कोई भाग तरबूज की तरह निकाल नहीं सकते, लेकिन हमें समझना है पृथ्वी कैसी है। यही तो क्या है, Geography है, यही साइंस है और यही आज का चैप्टर है जिसको बहुत शानदार तरीके से मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। ठीक है, तो आई होप अब आप समझ पाए होंगे कि आज हम क्या करने जा रहे हैं और क्यों करना जरूरी है।
क्योंकि जब आप इस चैप्टर को कंप्लीट कर लेंगे तो मैं आपको दिखाऊंगा इस टॉपिक से UPSC CSE ने कई बार प्रश्न पूछा है और कई बार प्रश्न और पूछा जाएगा। चैप्टर बहुत शानदार है। ये जो हमारा चैप्टर है ये सिर्फ एक चैप्टर नहीं है, बल्कि आने वाले कई चैप्टर अर्थात अध्याय का ये आधार करेगा। जब हम इसके बाद प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी, जिसको नहीं पता प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी भूल जाओ, समझ लेना एक चैप्टर है। ठीक इसी तरह से एक चैप्टर आएगा हमारा वॉल्केनो का, ये भी जब हम चैप्टर पढ़ेंगे। इसी तरह से एक चैप्टर आएगा अर्थक्वेक का, ठीक इसी तरह से एक आएगा माउंटेन फॉर्मेशन का। ये जितने भी आप चैप्टर देख रहे हो ना, इन सब चैप्टर का संबंध हमारे इस चैप्टर से है। अर्थात आज भले ही हम इस चैप्टर को कंप्लीट कर लें, लेकिन आने आगे आने वाले कम से कम चार से पांच चैप्टर से इस चैप्टर का हमारा नींव तैयार होगा। हम बार-बार इस चैप्टर को आगे बढ़कर भी पीछे मुड़ मुड़कर हम देखेंगे, क्योंकि Geography का साइंस यही कहता है हर चैप्टर जुड़ा हुआ है। तो जब मैं आपको प्लेट टेक्टोनिक थ्योरी पढ़ाऊंगा तो आज जो पढ़ा रहा हूं ये पूरा रिवीजन होगा। जब मैं वोल्केनो पढ़ाऊंगा तो आज का चैप्टर फिर से रिवाइज होगा, अर्थक्वेक पढ़ाऊंगा फिर से रिवाइज होगा, माउंटेन फॉर्मेशन पढ़ाऊंगा, आइलैंड फॉर्मेशन अर्थात द्वीप का निर्माण कैसे होता है उसको पढ़ाऊंगा। तो बहुत से चैप्टरों को हम डिस्कस करते हुए इस चैप्टर को बार-बार रिवाइज करेंगे। ठीक है, चलो अब बहुत से लोगों का प्रश्न होगा कि गुरुजी लाइव नहीं है, रिकॉर्डेड है, इसलिए देख नहीं रहे कमेंट में चल क्या रहा है। तो चलो मैं पूछ लेता हूं ताकि आपका ये भ्रम दूर हो जाए। कमेंट ज्यादा इसलिए नहीं देखता हूं ताकि आपका समय ना बर्बाद हो। अब मुझे बता दो, क्या यहां पर ब्रीफ जो हमने किया है कि आज का चैप्टर क्या है, इसको समझ पाए कि नहीं? आप सबको good evening, good evening, good evening, good evening, good evening, good evening. Please सब लोग बता दो, सब लोग, सब लोग, सब लोग बताइए, सब लोग। आप सबको गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। ये क्लास जो World Geography की क्लास है डेली पांच बजे हुआ करेगी, ठीक है, डेली क्लास हुआ करेगी। तो इसलिए आ, अच्छा आप सब लोग ना Telegram जरूर ज्वाइन कर लेना। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस चैनल का Telegram है, उसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, जिससे क्लास की सूचनाएं आपको मिलती रहें। बहुत से बच्चे कह रहे हैं सर हमको व्हाट्सएप पर सूचना नहीं मिलती, कितनी सूचना भेजी जाए, हम भी तो लिमिटेड रिसोर्सेज पर काम कर रहे हैं। Telegram पर जुड़ जाओगे, पीडीएफ, नोट्स, क्लास की सूचना सब मिलती रहेगी, ठीक है, क्लियर?
कई लोग पूछ रहे हैं सर ये क्लास कितनी देर तक होगी? अभी तो स्टार्ट हुई है बच्चों, आज इस चैप्टर को हम कंप्लीट करने वाले हैं, ठीक है। हाँ देखिए, अब मैं जैसे जैसे आपको इस चैप्टर पढ़ाऊंगा आप कॉपी पेन लेकर बैठिएगा, इसको नोट करते चलिएगा, ठीक है। जैसे आप ऑफलाइन क्लास में नोट करते हैं ना, तो मैं पी, जो है कि पीपीटी के माध्यम से नहीं पढ़ाऊंगा, लिख लिख कर पढ़ाऊंगा, जिससे एक एक चीज मैं आपसे पूछ सकूं कि भाइयों और बहनों यहां तक कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ कि नहीं, ठीक है। और आप जब नोट्स बनाओगे तो इससे आपका कंसंट्रेशन बना रहेगा, लिखने की हैबिट बनी रहेगी और आप क्लास में आपका जो अटेंशन है वो ज़्यादा रहेगा। और एक फायदा और है कि कमेंट कम करोगे, है ना, आपस में जो चैट कर रहे हो थोड़ा सा कम करोगे, ठीक है। चलो ठीक है, तो अभी मैंने आपको सिर्फ ये समझाया है कि हमें क्या करना है, अपना चैप्टर जो पढ़ना है उसके विषय में एक छोटी सी जानकारी। अब मैं चैप्टर का नाम लेता हूं और ये हमारा जो आज का चैप्टर है वह है पृथ्वी की आंतरिक संरचना। सब लोग इसी तरह से जैसे मैं हेडिंग डाल रहा हूं, जो फ्लो चार्ट बना रहा हूं, इसी तरह से बनाते चलेगा, ठीक है। तो हमारा आज का जो चैप्टर है वह है पृथ्वी की आंतरिक संरचना। इंग्लिश में लिखने का प्रयास कर रहे हैं अगर, तो अर्थ इंटीरियर लिख सकते हैं या फिर internal structure of the earth लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये हमारा चैप्टर है, इस पर ये हमारा चैप्टर है तो इसलिए हमने इसको क्या किया, हाईलाइट कर दिया। अब आइए एक एक चीज को नोट करते चलिएगा। बहुत से बच्चे कहते हैं कि सर नोट्स कैसे बनाना चाहिए, ऑफलाइन क्लासेस में mukherjee nagar के बच्चे नोट्स कैसे बनाते हैं। तो जैसे जैसे मैं लिखते चलूं ऐसे ऐसे आप लिखते चलिएगा। हम जब नोट्स बनाएं तो सभी चीज़ों को शब्दशः नहीं लिखा जाता, कुछ डायग्राम से, फ्लो चार्ट से जब आप नोट्स बनाते हैं तो ये जो नोट्स होते हैं ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं। आइए, तो जैसा कि हमने देखा कि पृथ्वी की आंतरिक संरचना प्रत्यक्ष तौर पर, हमने क्या देखा कि प्रत्यक्ष तौर पर यह हमारे लिए दृश्य योग्य नहीं है, यह दृश्य योग्य अर्थात विजिबल नहीं है, दृश्य योग्य नहीं है। देखो मैंने इसको कट कर दिया, इसका मतलब है नहीं, ठीक है, दृश्य योग्य नहीं है। लेकिन इसकी आंतरिक संरचना हमारे लिए महत्वपूर्ण है और महत्वपूर्ण इस वजह से है क्योंकि इसी, इसका संबंध है भूकंप जैसी आपदा से, इसका संबंध है ज्वालामुखी जैसी आपदा से। आपदा से मतलब ऐसी घटना से होता है जिससे जनधन की हानि बार-बार हो और बड़ी मात्रा में हो। तो भूकंप जब आता है जनधन की हानि होती है, ज्वालामुखी जब की घटना जब होती है जनधन की हानि होती है, ये क्या है, आपदा है, ठीक है। तो इन आपदाओं का, ये जो हमारी आपदाएं हैं इनके विषय में हमारी जो जानकारी है वह स्पष्ट हो सके, इसके लिए हमें क्या करना होगा, पृथ्वी के आंतरिक भाग देखना होगा, क्योंकि इन आपदाओं का जो संबंध है वह किससे है, वह पृथ्वी के आंतरिक भाग से। वह किससे है, पृथ्वी के आंतरिक भाग से।
ठीक, अब देखिए हमने कहा कि भैया ये प्रत्यक्ष तौर पर तो दृश्य योग्य नहीं है, इसका मतलब है कि हम अब इस पृथ्वी को कुछ हम जो है अप्रत्यक्ष स्रोतों से देखेंगे। ठीक है, अप्रत्यक्ष स्रोत के माध्यम से हम देखने और समझने का प्रयास करेंगे कि आखिर हमारी पृथ्वी कैसी है। अब देखिए इसको आप कल्पना कीजिए कि आपको जो है कि एक गोल चीज दे दी गई है, है ना। आ, जैसे आप देखो, आपने नाशपाती देखा होगा, है ना, सेब देखा होगा। मैं कहूं कि मैं ऑस्ट्रेलिया जाऊं या किसी ऐसे आइलैंड पर जाऊं जहां से इसी प्रकार का कोई गोल फल लेकर आऊं, मैं आपसे पूछूं कि भैया ये बताओ ये फल कैसा है, तो आप कहोगे सर गोल जैसा है। आप कहोगे हो सकता है सेब की तरह है, नाशपाती की तरह है, संतरे की तरह है, किसी तरह से। लेकिन मैं पूछूं उसका स्वाद कैसा है, तो आप कहोगे कि गुरुजी वो तभी पता चलेगा ना जब आप उसका एक टुकड़ा काट कर हमको दोगे, हम खाएंगे, तब हमको पता चलेगा। अब मैंने आपसे कहा कि नहीं, मैं आपको एक, इसका एक टुकड़ा काट कर नहीं दे सकता हूं, कोई और विकल्प बताओ, और अगर आप सही बता ले गए तो मैं आपको 1 लाख, 2 लाख, 5 लाख, 10 लाख रुपए का इनाम दूंगा। तो अब आप सोचोगे कि हम डायरेक्ट अगर हमें टुकड़ा मिल जाता, हम खा कर देख लेते तो हमें पता चल जाता है कि फल कैसा है, हम बता देते, हमको गुरुजी इनाम दे देते। लेकिन अगर मैं आपको टुकड़ा काटने की इजाजत नहीं दे रहा हूं और आपको ये लग रहा है कि नहीं हमें जानना जरूरी है ताकि अगर हम सही से बता पाए तो हमको इतने पैसे मिल जाएंगे, तो आप क्या करेंगे, उसको आप उस फल को कई तरह से जानने और समझने का प्रयास करेंगे। अब देखो फल का टुकड़ा मिल जाता, ये होता प्रत्यक्ष स्रोत जो कि आपके पास है नहीं। अब अप्रत्यक्ष तरीका आपके पास क्या-क्या हो सकता है। आप कहोगे कि ठीक है सर एक टुकड़ा मत दो, ऐसा करो ऊपर का ना जो छिलका है वो काट के मुझे दे दो। अगर छिलका हमको मिल जाएगा तो भी मैं बता सकता हूं उसको टेस्ट करके कि इसका जो स्वाद है ये सेब की तरह है, नाशपाती की तरह है, संतरे की तरह है या फिर किसी अन्य तरह से। तो ये एक विकल्प हो सकता है। दूसरा विकल्प ये हो सकता है कि कहोगे ठीक है सर मैं काटूंगा नहीं, ऐसा करो मुझे थोड़ा सा हाथ में दो इसको, मैं देखूं इस कितना वजन है। अगर वजन ज्यादा होगा तो आप कहोगे नहीं सेब का वजन तो इतना नहीं होता, नाशपाती का, मतलब हमने आपको सेब के बराबर एक टुकड़ा फल दिया कोई और वो इतना भारी है, आप कहो कि इसमें तो 3-4 जो है कि क्या होगा सेब के टुकड़े आ जाएंगे, तो आप कहोगे अंदर से कुछ तो ये बहुत सॉलिड टाइप का है। अगर हमने आपको दिया छोटा सा कोई आ, उत, आ, सेब के बराबर फल दिया और बहुत ही हल्का है, है ना, बहुत ही हल्का है, तो आप समझ जाओगे कि भैया ये अंदर से ठोस नहीं है। तो इसका मतलब है कि अगर मैं आपको उसका एक टुकड़ा ना दूं तो भी आपके पास कई विकल्प हो सकते हैं उस फल को समझने और जानने के लिए। ठीक, तो अब हमारी जो पृथ्वी है, चूंकि हम उसको डायरेक्ट तौर पे नहीं देख सकते हैं, इसलिए हम कुछ अप्रत्यक्ष स्रोत देखेंगे। अप्रत्यक्ष स्रोत का मतलब है कि भैया हम अंदर तो नहीं जा पा रहे हैं, लेकिन फिर भी हम कुछ आधारों पर समझने का प्रयास करेंगे।
तो अप्रत्यक्ष स्रोत के माध्यम से हम क्या करेंगे, पृथ्वी को पृथ्वी को अंदर से समझने का प्रयास करेंगे। ठीक है, अंदर से कैसे समझने का प्रयास करेंगे, इसके लिए हम दो तरह के आ, कार्यों को लेंगे या दो तरह के हम जो है कि कारकों को लेंगे। एक को बोला जाता है अप्राकृतिक स्रोत। अभी मैं बताऊंगा ये अप्राकृतिक और प्राकृतिक है। एक को बोलते हैं अप्राकृतिक स्रोत, एक को बोलते हैं प्राकृतिक स्रोत। और इनके माध्यम से हमारी जानकारी स्पष्ट हो पाएगी कि आखिर ये पृथ्वी अंदर से कैसी है। और प्राकृतिक स्रोतों में जिन चीजों का हम सहारा लेंगे उसमें एक चीज है घनत्व, दूसरा है दबाव और तीसरा है आपका तापमान। वहीं जो हम प्राकृतिक स्रोत हैं इसमें हम लेंगे ज्वालामुखी की क्रिया, ज्वालामुखी क्रिया और दूसरा है भूकंपीय तरंगे, दूसरा है भूकंपीय तरंग। ठीक, इनका हम सहारा लेंगे। अब देखिए इनके माने यह इसको वन टू थ्री, इसकी नंबरिंग कर दीजिए फोर फाइव, अर्थात इन पांच चीजों के आधार पर हम पता कर पाएंगे कि यह जो हमारी पृथ्वी जिसके ऊपर हम यहां पर सतह पर रहते हैं यह अंदर से कैसी है। और इसको इसके लिए अगर कोई एक आधार होता तो हम डायरेक्ट उसको यूज कर लेते। हमें क्या करना होगा, इन सभी चीजों से गुजरते हुए तब हमें पृथ्वी की आंतरिक संरचना का पता चलेगा। ये कुछ वैसा ही है जैसे आप मेरे पास आए और मेरे पास आके कहें कि सर मेरे पेट के किसी हिस्से में दर्द हो रहा है, बता सकते हो क्या कैसे दर्द हो रहा है? अब आपके पेट में क्या है मैं, मुझे कैसे पता चलेगा, है ना? आपने खाना खराब खाया है, कोई चोट लगी है क्या? तो मैं आपको कहूंगा भैया कि आप कुछ टेस्ट कराओ, है ना, कि आपका लीवर का फंक्शन कैसा है, किडनी का फंक्शन कैसा है, हाँ अल्ट्रासाउंड करा लो, बहुत एक्सरे वगैरह कुछ भी, जिससे मुझे पता चल सके एग्जैक्ट जहां पर दर्द हो रहा है वो क्या है। इसका मतलब यह है कि अंदर की चीजों को देखना हमारे लिए कठिन है, लेकिन अगर हम देखेंगे तो कई चीजों को हमें यूज करके तब किसी फाइनल कंक्लूजन पर पहुंचना होगा। तो पृथ्वी अंदर से कैसी है इसको जानने के लिए हम इन चीजों का सहारा लेंगे। अब देखिए, मान लो ये हमारी पृथ्वी है, गोल चीज है ना, पृथ्वी हमारा क्या है, गोल है। और पृथ्वी जो है ये क्या है, चट्टान है। ये क्या है, चट्टान है। ठीक है, पृथ्वी का मतलब क्या है, चट्टान का रूप है कि नहीं। अब देखो, अगर मैं आपसे एक इतना बड़ा पत्थर लेकर आऊं, ठीक है, इतना बड़ा पत्थर लेकर आऊं, मैं कहूं कि भैया ये पत्थर के आधार पर आप इसकी कुछ विशेषता बता सकते हो क्या, तो आप बता सकते हो। देखो, आप क्या करोगे, पत्थर को उठाओगे, उसको पटक दोगे, अगर वो फूट गया तो आप कहोगे कि पत्थर तो कमजोर है। अगर आपने पटका जिस चीज पर वह फूट गया, ये पत्थर नहीं फूटा, तो कहोगे भैया ये मजबूत पत्थर है, है ना, ऐसे कह सकते हो। अब इसी पत्थर में अगर लोहा मिलेगा तो भारी होगा, एल्यूमिनियम मिलेगा तो क्या होगा, एल्यूमिनियम का मतलब बॉक्साइट मिलेगा, बॉक्साइट से ही एल्यूमिनियम बनता है, तो अगर बॉक्साइट होगा तो क्या होगा, हल्का होगा। इसी तरह से अगर इसमें कोयले, इस चट्टान में कोयला होगा तो इसका विशेषता कुछ और होगी, है कि नहीं, आप बता सकते हो पत्थर के आधार पर। तो अब देखो, ये हमारी जो पृथ्वी है इसको जानने के लिए हम इतने फैक्टर से होकर गुजरेंगे। एक एक फैक्टर को मैं नोट करवा रहा हूं, आप भी नोट करते चलेगा। पहली जो हमारा फैक्टर है वह है घनत्व, ठीक है, क्या यहां तक समझ पाए कि नहीं? ठीक है। JNU blog by Rahi, my subject is geography in MA, so I have no need to read extra. Class पढ़ लोगे तो आपको पता चलेगा कि आपने एमए में जितना पढ़ा था उससे ज़्यादा कॉन्सेप्ट क्लियर यहाँ पर हो रहा है। और इसका प्रमाण यह है, अगर आपको लगता है कि नहीं आप इस चैप्टर को बहुत अच्छे से जानते हो तो लास्ट ईयर के मेंस के पीवाईक्यू सॉल्व करके आप मुझ तक भेज दीजिएगा, अपने आप आपको पता चल जाएगा कि आपका इसमें जानकारी कितनी अच्छी है। और नहीं पढ़ना चाहते हैं तो कोई बात नहीं, ये आपकी चॉइस का पार्ट है। मैं बता रहा हूं कि बहुत से बच्चे जो एमए करके तो छोड़ दीजिए, एमए गोल्ड मेडलिस्ट बच्चे भी इस क्लास को ज्वाइन करना चाहते हैं, ठीक है। चल अब मैं एक एक करके यहां पर बढ़, सबसे पहले हम क्या करेंगे, घनत्व के आधार पर पृथ्वी को समझने का प्रयास करेंगे। अब देखो, घनत्व के आधार पर हमें क्या करना है, ये जो हमारी ये पृथ्वी तो थोड़ी सी टेढ़ी हो गई, इसको गोल कर लेते हैं ना। तो ये है हमारा घनत्व, इसको इंग्लिश में हम बोलते हैं डेंसिटी, इसको इंग्लिश में बोलते हैं डेंसिटी। और इसके आधार पर हमें यह समझना है ये पृथ्वी अंदर से कैसी है। अब घनत्व क्या होता है इसको भूल जाइए। मैं क्या करूं, आपको एक छोटा सा लड्डू दूं, खोए का बना हुआ लड्डू है। मैं ये कहूं कि भैया इस लड्डू के विशेषता कुछ बता सकते हो आप कि आखिर किस किस कैसी चीजों से बना है? तो आप कहोगे कि मान लो खोए का लड्डू नहीं है, हमने नहीं बताया आपको किस चीज का बना है, हमने एक लड्डू दिया, हमने कहा कि भैया ये लड्डू दे रहे हैं, थोड़ा सा आप बताओ कैसा है, है ना। तो आप जैसे ही उठाओगे और मुंह में डालोगे तो अगर वो काजू से बना होगा तो उसका भार अलग होगा, टेस्ट अलग होगा। अगर वह बेसन का बना होगा तो उसका जो भार है और उसका जो टेस्ट है वो अलग होगा। अगर वह प्योर खोए से बना होगा तो उसका जो भार या वजन है वह अलग होगा, टेस्ट क्या होगा, अलग होगा।
अब दिक्कत यह है कि लड्डू के विषय में तो हम क्या कर सकते हैं, उसका एक बाइट खाएंगे और हम बता देंगे कि भैया ये लड्डू कैसे बना है। दिक्कत ये होगी पृथ्वी के संदर्भ में, ये गोल पृथ्वी, यह जो हमारी गोल पृथ्वी है यह अंदर से कैसी है, इसको हम कैसे बता सकते हैं। तो देखो हमारी जो पृथ्वी है, जैसा कि हमने कहा, वह क्या हो सकता है, वह पृथ्वी चट्टान के रूप में है ना। पृथ्वी हमारी क्या है, चट्टान है। जैसे हम हम मिट्टी वाले भाग पर रहते हैं, हम लोग मैदानी क्षेत्र में रहते हैं या पठारी क्षेत्र में रहते हैं या पर्वतीय भाग में रहते हैं, इन सब चीजों को हम क्या बोलते हैं, चट्टान बोलते हैं। ठीक है, चट्टान बोलते हैं। अर्थात पृथ्वी को हम बोलते हैं कि ये स्थलीय भाग है, ये चट्टानी भाग है, स्थलीय भाग है ना। अब जितनी भी चट्टानें, समझिएगा, जितनी भी चट्टानें हैं, सभी चट्टानों की, सभी चट्टानों की विशेषताएं हमारे पास हैं। हमारे पास सभी चट्टानों की विशेषताएं हैं। अर्थात साइंस ने इतनी प्रगति कर ली है कि हमें पता है कि अगर किसी चट्टान में तांबा होगा तो उसकी क्या विशेषता होगी, है ना। किसी चट्टान, कहीं हम गए, मान लो राजस्थान गए और उसके किसी हिस्से से हम चट्टान लेकर आए, उसमें तांबा है, उस चट्टान की विशेषता अलग होगी। किसी में अगर कोयला है तो उसकी विशेषता अलग होगी, किसी में अगर लोहा है तो उसकी विशेषता अलग होगी, किसी में अगर अन्य कोई तत्व है तो उस चट्टान की विशेषता क्या होगी, अलग होगी। ठीक है, अच्छा, अब जितने भी यह तत्व हैं या अन्य जो भी तत्व होंगे, सबकी क्या होगा, अपनी एक मजबूती होगी। सभी चट्टानों का एक भार होता है, जितनी भी चट्टानें होती हैं वह क्या होता है, उनका भार होगा। और भार का मतलब वजन है ना। भार कैसे डिसाइड होता है, मान लो आप कोई इतना बड़ा एक पत्थर का टुकड़ा लेकर आओ, इसका भार कितना होगा यह इस पर निर्भर करेगा यह किस तत्व से बना है, किस तत्व से बना है। मान लो अगर इसमें लोहे का अनुपात ज्यादा है तो इसका भार क्या होगा, ज्यादा होगा। लेकिन अगर इसमें कोई अन्य तत्व है जो हल्का होता है तो इसका भार क्या होगा, कम होगा। क्लियर यहां पर। अब देखो हम क्या करें, अगर ये हमारी पृथ्वी है, इस पृथ्वी का अगर पूरी है जो हमारी पृथ्वी है, इसका निर्माण एक ही प्रकार के तत्व से हुआ होगा, एक ही प्रकार के अगर तत्व से हुआ होगा तो इसका मतलब यह है कि ऊपर की अगर हम यह भाग ले लें, पृथ्वी के सबसे ऊपर का भाग लेंगे, इसकी चट्टानों को लें और इस चट्टान की जो विशेषताएं हैं, इस चट्टान की जो विशेषताएं हैं, अगर वही विशेषताएं इस पूरे पृथ्वी की हैं तो हम समझ जाएंगे कि पूरी पृथ्वी इसी चट्टान से बनी है। इसको कैसे समझें? हम क्या करते हैं, हम बाहर जाते हैं तो बाहर जाकर हम कई बार आइसक्रीम खाते हैं, आइसक्रीम खाते हैं। आइसक्रीम हमने जो लिया उसका हम जैसे ही एक बाइट लेते हैं तो हमें पता चल जाता है वो सॉफ्ट है कि उसका फ्लेवर क्या है।
अगर हम अब देखो, हमें जैसे ही पता चल गया कि हमने एक टुकड़ा उसका खाया तो हमें पता चल गया उसका वनीला फ्लेवर है या बटर स्कॉच है, जो भी फ्लेवर आते होंगे, है ना, तो आपको पता चल गया। और चूंकि पूरी आ-, पूरे इसमें कोन में वही आइसक्रीम भरी है, तो आप सुनिश्चित हो जाते हो कि भैया ये जितना मुझे अभी पहले बाइट में, पहले बार हमने जब इसको खाया तो जो टेस्ट है वही अंत तक रहने वाला है, है ना। ठीक यही बात हम पृथ्वी पर अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम पृथ्वी के ऊपर की चट्टानों को देख लें और उनकी विशेषताओं की तरह, उनकी क्या विशेषता है कि जो ऊपर की चट्टानें हैं उनका कुछ भार होगा, होगा कि नहीं, और उसी अनुपात में अगर पूरे पृथ्वी का भार हमें पता चल जाए तो हम कह सकते हैं कि हाँ भैया ये जो चट्टान ऊपर वाली है इसी के अनुपात में पूरे पृथ्वी का भार है, तो इसी तत्व से, इसी चट्टान से पूरी पृथ्वी बनी है। जैसा कि आइसक्रीम का एक आपने बाइट खाया तो आपको लगा कि हाँ आप पता चल गया कि पूरी आइसक्रीम कैसी है। ठीक पृथ्वी के ऊपर वाले भाग का आप एक टुकड़ा ले लो और वैसे ही विशेषता अगर पूरी पृथ्वी की है तो आप कह दोगे कि पूरी पृथ्वी ऐसी है। ठीक, अब देखो, अब मैं थोड़ा सा यहां पर इसको रोककर घनत्व तो समझा देता हूं। घनत्व तो क्या होता है। घनत्व को पहले हम साइंस के फॉर्मूले से देखें तो घनत्व का मतलब होता है, इसको जो लिखा जाता है वह द्रव्यमान बटा आयतन। ठीक है, द्रव्यमान बटा आयतन। इसको द्रव्यमान को इंग्लिश में मास बोलते हैं और आयतन को वॉल्यूम बोलते हैं। अर्थात इसको आप यह घनत्व को बोलते हैं डेंसिटी। तो डेंसिटी के बराबर आप मास बटा वॉल्यूम भी लिख सकते हो। अब देखो इसको और छोड़ दो, ये तो साइंस हुआ। अब मैं व्यवहारिक तरीके से समझाता हूं। मान लो कोई भी आपने कोई एक पदार्थ लिया, ठीक है, और उस पदार्थ का आपको क्या पता करना है, डेंसिटी पता करना है। तो आप यह देखो कि भैया वह कितना भारी है, समझना कितना भारी है और वह कितनी जगह घेर रहा है। आयतन का मतलब है कितनी जगह घेर रहा है। कोई चीज अगर ज्यादा भारी है और आयतन क्या कर रही है, जगह कम घेर रही है, तो उसका घनत्व तो क्या होगा, ज्यादा होगा। मान लो आपने क्या किया, लोहा लिया और लोहा क्या कर रहा है, लोहे का एक टुकड़ा एक इंच जगह घेर रहा है, लेकिन उसका वजन क्या है, काफी ज्यादा है, तो उसका घनत्व तो ज्यादा। अब इसी की जगह आप क्या करो, आ, रुई ले लो, तो रुई क्या होगा, रुई आ, जो है वह उसका भार क्या होगा, वजन क्या होगा, वह कम होगा और वह जगह क्या घेरेगा, ज्यादा घेरेगा, तो उसका घनत्व क्या हो गया, कम। तो इस तरह से हमें क्या पता चला कि कोई भी चीज, समझिएगा, कोई भी चीज अगर उसके कण, किसी भी पदार्थ के अगर कण क्या होंगे, पास पास में होंगे, पास पास में होंगे या कण भारी पदार्थ से बने होंगे, समझिएगा, तो इसका उसका घनत्व क्या होगा, ज्यादा होगा।
अर्थात कोई चीज का घनत्व ज्यादा है या कम, ये कैसे डिसाइड होगा? अगर उसके कण पास पास में, जैसे लोहे के कण पास पास में होते हैं, रुई के कण दूर दूर होते हैं, दोनों में अगर कंपेयर करें तो चूंकि लोहे के कण पास पास में हैं, इसके वजह से उनका टोटल वैल्यू क्या हो जाएगा, वजन बढ़ जाएगा। इसको इस रूप में समझो, एक लिफ्ट में जाते हो, अब आप देखो मॉल है कोई, मॉल में बहुत से लोग घूम रहे हैं, लेकिन उनका वजन आपको पता नहीं चलेगा। लेकिन अब क्या हो, मॉल के कुछ लोग एक छोटी सी लिफ्ट में आ जाएं तो उनका भार एक जगह क्या हो गया, ज्यादा बढ़ गया, अर्थात उस पर, उस लिफ्ट पर लगने वाला भार क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, क्योंकि वह पास पास में आ गए। ठीक इसी तरह से लोहे के कण जब पास पास में आएंगे तो उनका सम्मिलित जो भार है वह बढ़ जाएगा। दूसरा, अगर कण किसी भारी तत्व से बने हैं तो भी क्या होगा, उसका भार बढ़ जाएगा। तो इन दो आधारों पर आप कह सकते हो कि घनत्व का मतलब यह होता है कि कोई चीज कितनी ठोस है। तो दूसरे शब्दों में अगर हम कहें, कोई चीज जितनी ही ठोस होगी उसका घनत्व क्या होगा, उतना ही ज्यादा होगा। तो ठोस और घनत्व में क्या संबंध होता है, इसको बोलते हैं समानुपाती संबंध। ठीक है, समानुपाती अर्थात कोई चीज जितनी ही ठोस होगी उसका घनत्व उतना ही ज्यादा होगा। या फिर इसी को कह लो कि अगर कोई भारी, कोई जो चीज है वह जितना ही भारी होगी उसका घनत्व तो क्या होगा, उतना ही ज्यादा होगा। ठीक है, तो कोई चीज अगर भारी है तो घनत्व तो क्या होगा, ज्यादा होगा। अब देखो आपको घनत्व तो समझ में आ गया, यह समझ में आ गया। तो कुछ हमारे ज्योग्राफर्स ने क्या कहा कि भैया ये जो हमारी पृथ्वी है, अगर हम ऊपर की परत का घनत्व पता कर लें, तो उन्होंने कहा ठीक है कर लेते हैं। तो घनत्व का मतलब क्या होता है, द्रव्यमान बटा आयतन। उन्होंने कहा कि हम एक छोटा सा टुकड़ा निकालते हैं और देखो टुकड़ा छोटा हो या बड़ा घनत्व नहीं बदलेगा। समझना कैसे नहीं बदलेगा। यह मान लो कोई एक चीज है, ठीक है, कोई एक चीज है, तो अभी इसका जो भी घनत्व हो लेकिन घनत्व बदलेगा नहीं। अब देखो कैसे, मैं इसका यह ऊपर वाला टुकड़ा निकाल लूं, अगर ये पूरी चीज एक ही, मान लो ये प्लास्टिक की बनी है, तो प्लास्टिक का बना है तो हमने क्या किया, इसका द्रव्यमान क्या होगा, कम होगा, किसके अनुपात में, आयतन। तो घनत्व का बराबर क्या होता है, द्रव्यमान और आयतन का अनुपात होता है। तो अगर देखो यह पूरा चीज एक ही तरह की चीज से अगर बना होगा तो जब मैं इसको क्या करूंगा, यहां से हटाऊंगा तो भी इसका घनत्व तो एक ही है, क्योंकि इतने दूर में वह उतना ही वजन रखता होगा जितना उसका क्षेत्रफल है। ठीक इसी तरह से एक टुकड़ा और मैं काट कर निकालूं, या मान लो आधा कर दूं इसको, आधा वाले ये वाला भाग हमने निकाल लिया, तो घनत्व में बदलाव नहीं आएगा, क्योंकि जिस अनुपात में देखो इसका भार उसी अनुपात में कम होगा जिस अनुपात में इसका आयतन कम हो रहा है। इसको इस रूप में समझो, ये मार्कर है बच्चों, देखो मार्कर, ये पूरा मार्कर अगर एक ही तरह की चीजों से बना है तो मान लो, एक सेकंड, ये देखो हमने इसको निकाल लिया तो इसका घनत्व क्या होगा, सेम होगा इसी के, क्योंकि एक ही तत्व से बना है। इतना बड़ा टुकड़ा हमने निकाल लिया ना, तो क्या करेगा ये, इतना वजन उसमें से कम हो जाएगा, ठीक है। और जब ये हमने जोड़ दिया तो अभी भी इसका घनत्व तो नहीं बढ़ेगा, क्योंकि घनत्व का मतलब क्या है, द्रव्यमान बटा आयतन। जब मैं इसको निकाल रहा हूं तो यह छोटा हो गया है ना, तो स्वाभाविक है इसका घनत्व तो उसी अनुरूप में कम हो जाएगा। जब मैंने इसको जोड़ दिया तो इसका घनत्व उसी अनुरूप रहे, वही रहेगा, क्योंकि अब मैंने इतना एरिया इसका बढ़ा दिया, आयतन भी तो क्या हो गया, बढ़ गया। समझ पाए? तो हमारे ज्योग्राफर्स ने क्या कहा कि भैया ये पृथ्वी का ऊपरी भाग उन्होंने लिया और इसका घनत्व तो पता किया 2.8 ग्राम। घनत्व को हम कैसे दर्शाते हैं, यूनिट क्या होती है, तो घनत्व होता है द्रव्यमान और आयतन का अनुपात। किसी चीज का अगर हमें घनत्व पता करना है तो हम ये देख लें उसका द्रव्यमान और आयतन का अनुपात कितना है, ठीक है, उसमें जो भी यूनिट, और इसको हम जो दर्शाते हैं उसको ग्राम प्रति सेंटीमीटर क्यूब में, ठीक है। तो कोई चीज कितने ग्राम की है और वो कितने वर्ग सेंटीमीटर का एरिया कवर कर रही है। अब देखो, तो हमने पता किया कि पृथ्वी के ऊपरी जो परत है इसका घनत्व है 2.8, लेकिन जब हमने पूरी पृथ्वी का ये घनत्व पता किया तो हम लोगों का दिमाग चकरा गया, क्योंकि पूरी पृथ्वी का घनत्व है 5.5, 5.5 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब, ठीक। अब तुरंत लोगों का दिमाग चकरा गया। उन्होंने कहा कि भैया अगर पूरी पृथ्वी, जैसे कि मैंने अभी आइसक्रीम का एग्जांपल दिया, अगर ये देखो मार्कर एक ही जैसे तत्व से बना होगा तो इसका घनत्व इसका घनत्व एक ही होगा, बदलेगा नहीं, घनत्व नहीं बदलेगा। घनत्व तभी बदलेगा जब ये वाला भाग प्लास्टिक का था, ये वाला भाग लोहे का था। मैंने प्लास्टिक वाला हिस्सा अलग निकाला, लेकिन अब लोहे वाला बचा है तो लोहे का भार क्या होगा, ज्यादा होगा, नहीं। तो इन्होंने कहा कि भैया हो ना हो, ये जो पृथ्वी का ऊपरी भाग है ये हल्के तत्व से बना है और ये जो पूरी पृथ्वी है ये अंदर से किसी और रूप में है, अन्यथा ये लगभग डबल का अंतर नहीं आता। तो घनत्व के आधार पर जब हम लोगों ने पृथ्वी को अंदर से देखने और समझने का प्रयास किया तो हमें कोई जानकारी नहीं मिली। हमें सिर्फ यह जानकारी मिली कि भैया ये जो हमारी पृथ्वी का ऊपरी भाग है यह इसका घनत्व तो क्या है, डेंसिटी इसकी कम है, और जो पूरी पृथ्वी की डेंसिटी है वह ज्यादा है। जब हमको घनत्व के आधार पर जानकारी नहीं मिली तभी तो अब हम क्या करेंगे, दूसरे फैक्टर पर बढ़ेंगे, और दूसरा फैक्टर है दबाव। क्या हम इस चीज को समझ पाए कि नहीं? क्या हम इस चीज को समझ पाए कि नहीं?
प्लीज बताइए भैया, यहां पर जो पूछ रहा हूं बता दीजिए। अभिमन्यु सर कल यही टॉपिक था, कल यहीं पर क्लास ब्रेक हो गई थी बच्चों, इसीलिए मैं अब इस चैप्टर को आगे लेकर बढ़ रहा हूं। और इतने अच्छे से आप देखो, अगर मैं जितना समझा रहा हूं समझते चलो आप इसी चैप्टर को, जब ये मेरा चैप्टर कंप्लीट हो जाए ना, आप जितने भी प्लेटफॉर्म पर इसी चैप्टर को पढ़कर देखना, जब आपको पता चल जाए कि इस क्लास का कोई विकल्प नहीं था, समझ जाइएगा यहां पर आपका रिजल्ट मिलेगा। नाम क्या है? Result Mitra. तो हम अपनी क्वालिटी से इस चीज को प्रूव करने के लिए, क्योंकि कल हमने स्टार्ट ही किया था और इंटरनेट का इशू आ गया था तो क्लास रोकनी पड़ी, इसीलिए हम स्टार्टिंग से यहां तक हो गया था कल। क्लियर है ना? चलो अब आगे। तो हमने घनत्व के आधार पर जब पृथ्वी को अंदर से देखने और समझने का प्रयास किया तो हमें पता चला कि भैया ये जो ऊपरी भाग है, है ना, अब इस ऊपरी भाग को कुछ लोग कहेंगे सर ये क्रस्ट है, है ना, भूपर्पटी, हमें नहीं पता। मैं जब भी कोई शब्द यूज करूंगा तो उसको पहले मैं प्रूव करूंगा। तो अभी देखिए हमें बस ये पता चला कि ऊपर वाला जो भाग है इसका घनत्व है 2.8 और जबकि पूरी पृथ्वी का घनत्व है 5.5। तो इससे एक संभावना बनती है, और वो संभावना क्या है यहां पर लिख लेते हैं। वो संभावना यह है कि पृथ्वी का जो आंतरिक भाग है, पृथ्वी का जो आंतरिक भाग है वो क्या हुआ है, वह या तो भारी पदार्थ से बना है, है ना, भारी पदार्थ से बना होगा तो अपने आप उसका घनत्व तो ज्यादा हो जाएगा। दूसरा संभावना यह भी है कि पृथ्वी के अंदर की जो भाग है उसके ऊपर दबाव क्या हो, ज्यादा हो। अब दबाव को कैसे समझो, मान लो आप यहां पर प्लास्टिक का इतना बड़ा कहीं आप जाओ और प्लास्टिक का ढेर ऐसा मिले, तो प्लास्टिक के इतने बड़े ढेर ने इतना बड़ा एरिया घेर रखा, लेकिन इसका वजन तो क्या है, कम है ना। अब आप इस पर क्या करो, इस पर टेम्परेचर डालो और इस पर वजन डालो, अर्थात कोई गर्म चीज जो कि बहुत भारी है, दो चार दस कुंटल की, उससे दाबो। ये क्या होगा, चारों तरफ से इसको दाबोगे तो हो सकता है ये इतने बड़े प्लास्टिक के टुकड़े में कन्वर्ट हो जाए। क्यों? क्योंकि पूरा जो प्लास्टिक है उसके कण क्या हो जाएंगे, कंप्रेस होकर, चूंकि टेम्परेचर और जो है कि दबाव के माध्यम से कण प्लास्टिक के एक दूसरे के करीब में आ जाएंगे, तो दबाव बढ़ने से क्या होगा? अब देखो, पहले यह इतने बड़े एरिया में प्लास्टिक का भाग था तो इसका घनत्व कम रहा होगा। अब यही मटेरियल पूरा प्लास्टिक इतने छोटे से हिस्से में आ गया तो दबाव से क्या होता है, घनत्व बढ़ जाता है। इसका मतलब है कि प्रेशर और डेंसिटी में ध्यान देना, जितने मैं फॉर्मूले बता रहा हूं, Geography को अगर साइंस के तौर पर पढ़ोगे आप देखिएगा अल्टीमेट आपकी जानकारी बढ़े। तो प्रेशर डालने पर क्या होता है, डेंसिटी, घनत्व तो क्या होता है, बढ़ जाता है। कैसे बढ़ेगा? मान लो एक हॉल है, समझना व्यवहारिक एग्जाम्पल, एक हॉल है जो बहुत बड़ा है, उसमें 200 लोग इकट्ठे हुए थे, कोई इधर है कोई उधर है। अब उनका सम्मिलित वजन कैसे हमें नहीं पता। आप क्या करो, चारों तरफ से लोगों को खींच के लाकर एक जगह खड़ा कर दो, टोटल का उनका भार क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा कि नहीं? तो अब वहां पर जहां पर सभी लोग पहले बिखरे हुए थे एक जगह पर इकट्ठे हो जाएंगे तो उनके द्वारा लगने वाला भार क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा ना। ठीक इसी तरह से जब किसी चीज पर आप दबाव डालोगे तो घनत्व तो क्या होगा, बढ़ जाएगा। अब देखो पृथ्वी, अब पृथ्वी का कोई भी भाग लो, पृथ्वी में हल्का क्या है, मिट्टी। आप कहोगे सर मिट्टी हल्की है। अगर मिट्टी हल्की है तो मैं आपको जैसे मिट्टी का कोई बड़ा एक बोरी मिट्टी दे दूं, दो बोरी मिट्टी दे दूं, उतने में आप क्या होगे, पिचकने लग जाओगे। अब सोचो, हमने कहा कि पृथ्वी के सतह से ये जो केंद्र वाला भाग है ये कितनी गहराई पर है, 6370 किलो। तो अब बताओ ये ऊपर की परत का दबाव इस यहां के जो चट्टान है उस पर लगेगा, इस परत, ये पूरे परत का दबाव नीचे वाली चट्टान पर लगेगा। तो कोई चीज अगर कोई जो चट्टान नीचे की ओर है उस पर कितना ज्यादा दबाव लगेगा, कितना अथाह, कितना हजारों क्विंटल का दबाव पड़ेगा। अब बताओ जब ऊपर की परतों का दबाव अंदर की चट्टानों पर पड़ेगा तो क्या वह एक दूसरे के करीब आएंगे कि नहीं? क्या यह वाली कंडीशन हो जाएगी? और इस कंडीशन की वजह से जब किसी चीज पर दबाव पड़ेगा तो डेंसिटी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो लोगों ने कहा कि भैया ये जो पृथ्वी का आंतरिक भाग का घनत्व 5.5 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब है, वह इस वजह से है क्योंकि पृथ्वी के आंतरिक भाग में दबाव बहुत अधिक है और दबाव के कारण क्या होता है, घनत्व तो बढ़ता है। इसीलिए पृथ्वी का ऊपरी भाग का घनत्व तो अलग और आंतरिक पूरी पृथ्वी का जो भाग है उसका घनत्व अलग हो जाता है। तो कभी एक बार के लिए लगा हाँ ये पता चल गया। अर्थात वो यह कहना चाहते थे कि पृथ्वी का निर्माण, पृथ्वी का जो आंतरिक भाग है वह बाहरी भाग की तरह ही है, वह बाहरी भाग की तरह ही है।
लेकिन फिर से कुछ ज्योग्राफर्स आए, उन्होंने कहा ना, पृथ्वी का आंतरिक भाग बाहरी भाग की तरह नहीं है। उन्होंने कहा कि अगर आप यह कहना चाहते हो कि पृथ्वी का जो ऊपरी भाग है इसका घनत्व है 2.8 और केवल दबाव के कारण ये जो पूरी पृथ्वी का घनत्व 5.5 हो जा रहा है, तो ऐसा संभव नहीं है। उन्होंने कहा, अब समझिए जो उन्होंने कहा, क्योंकि ये बात सही है नहीं, अर्थात जो पृथ्वी का टोटल घनत्व है ना, देखो हमें पता ये करना है कि पृथ्वी अंदर से कैसी है, ठोस है, लिक्विड है, गैसेस है। अब इसको पता करने के लिए हमें बार-बार हम कुछ ना कुछ कारकों को यूज करेंगे और तब तक करते रहेंगे जब तक कि साइंटिफिकली हमें पता ना चल जाए कि पृथ्वी अंदर से कैसी है। तो इन्होंने कहा कि नहीं, ऐसा संभव नहीं हो सकता कि सिर्फ दबाव की वजह से इतना घनत्व तो बढ़ जाए। अर्थात कुछ भूगोलवेत्ता जो ज्योग्राफर्स थे, भूगोलवेत्ता को इंग्लिश में बोला जाता है ज्योग्राफर्स, तो उनको मैं जी से लिख रहा हूं। उन्होंने कहा कि ठीक बात है, प्रेशर से घनत्व तो बढ़ता है, लेकिन प्रेशर से अर्थात दबाव से इतना घनत्व नहीं बढ़ सकता कि पूरी पृथ्वी का जो घनत्व है वह 5.5 हो जाए। अर्थात जो प्रेशर की वजह से घनत्व को स्टेब्लिश करने का प्रयास कर रहे थे कि भैया पृथ्वी का ऊपरी भाग और आंतरिक भाग एक ही जैसे तत्व से बने हैं, लेकिन अंदर की परतों पर ऊपर की परतों का दबाव पड़ने की वजह से उसका घनत्व क्या हो गया, ज्यादा हो गया है। इस चीज को डिनाई कर दिया गया। उन्होंने साइंटिफिकली प्रूव किया कि भैया यह जो घनत्व में वृद्धि दाब की वजह से हो रही है, ठीक है कि पृथ्वी के ऊपरी भाग का घनत्व 2.8, दबाव पड़ेगा तो ये 3.8 हो सकता है, ये 4.8 तक हो सकता है, लेकिन 5.5 हो ही नहीं सकता। इसको कैसे देखो, ये हमें इस एग्जांपल से समझना होगा। हमने प्लास्टिक के इतने बड़े टुकड़े को इतने बड़े भाग में हमने क्या कर दिया, कंप्रेस कर दिया दबाव और टेम्परेचर की वजह से। लेकिन मैं फिर से इस पर क्या करूं, इस पर इस वाले भाग पर और ज्यादा दबाव दूं, हो सकता है ये इतने बड़े भाग में हो जाए, लेकिन हो सकता है फिर ये एक छोटा सा बिंदु बन जाए, लेकिन एक ऐसी सीमा जरूर आएगी जिसके बाद ये छोटा नहीं हो पाएगा, जिसके बाद ये छोटा हो ही नहीं सकता है। क्लियर? अर्थात कोई चीज पर दबाव डालोगे एक लिमिट तक उसके कण एक दूसरे के पास आएंगे, भार बढ़ेगा, लेकिन वह भी उसकी एक लास्ट सीमा होगी।
तो यहां पर उन्होंने जो भाग दबाव के आधार पर भी हमें कुछ नहीं पता चला, हमें पृथ्वी की आंतरिक संरचना के विषय में यह पता चला कि भैया जैसे जैसे ऊपर की परत से नीचे पृथ्वी के अंदर जाएंगे प्रेशर बढ़ेगा, लेकिन यह बढ़ता हुआ प्रेशर भी जो पृथ्वी का औसत घनत्व है 5.5 उसको स्टेब्लिश नहीं कर सकता। अब हम क्या करेंगे, अब हम तीसरा फैक्टर लेंगे। अब बताओ दबाव के आधार पर चीजों को समझ पाए। कुछ लोग लगेगा कि सर ये Geography की क्लास है कि फिजिक्स की, नहीं लग रहा होगा। कुछ लोग कह रहे होंगे सर Geography पढ़ा रहे हो फिजिक्स पहले बता दो। क्या यहां तक हम चीजों को समझ पाए? प्लीज बता दीजिए, प्लीज प्लीज बता दीजिए, प्लीज बता दीजिए, बता दीजिए, फिर आगे बढ़ते हैं। हाँ, एक स्टूडेंट का है मिस्टर ओपी कह रहे हैं सर पूरे पृथ्वी का घनत्व तो कैसे पता चला, आगे बताऊंगा। साइंस का जब विकास हुआ, देखो पहले हम क्या करते थे, किसी चीज का घनत्व तो पता करने के लिए हमें उस चीज का उठाकर हमें लाना पड़ता था, फिर हम भार और घनत्व देखते थे। आज हमारे पास साइंस ने इतना विकास कर लिया है कि हम रेडिएशन के माध्यम से और बहुत से अन्य माध्यम से हम किसी चट्टान को बिना छुए ही और बिना अंदर गए ही उसके घनत्व का हम पता लगा सकते हैं, वो कितना भारी है कितना। अभी आगे बताऊंगा, अभी तक जो बताया वो समझ में आया कि नहीं, ठीक है सर। क्लियर कर दीजिए ना, एग्जाम में किसको टिक करेंगे, क्या किसको टिक करेंगे, क्या प्रश्न है आपका, प्रश्न क्या है? अभी बताऊंगा पृथ्वी अंदर से कैसे है, आगे अभी मैं बताऊंगा कैसे है पृथ्वी के अंदर से। हाँ, अर्थ का जो एक्सटर्नल पार्ट का जो डेंसिटी है वो 2.8 ही है। अभी देखो, देखो क्या करना है, देखो अभी मैं सभी चीजों को प्रूव करूंगा, सभी फैक्टर्स पर लेकर आगे बढ़ूंगा और फिर मैं आपको अंत में पूरे इस चैप्टर को समझाने के लिए सिर्फ इस इमेज को देखो, इस इमेज को जब लास्ट में बनाऊंगा तो पूरा एक तरफ घनत्व तो कहां पर क्या है, कितनी गहराई पर क्या चीज होती है, कहां पर पृथ्वी ठोस है, कहां पर लिक्विड है, सब कुछ बताऊंगा। लेकिन यह डायरेक्ट हम यहां पर नहीं आ सकते। डायरेक्ट यहां पर आ गए तो इसका मतलब हमने कुछ पढ़ा ही नहीं। हमें यहां पर आने के लिए अभी बहुत देखना, समझना और पढ़ना है। तो उसी चीज को मैं एक एक चीज को प्रूव करते हुए, अभी देखो दो ही चीज मैं आपको बता पाया हूं, घनत्व और दबाव। और मैंने यहां पर भी ये कहा कि अभी हमें पृथ्वी के विषय में कुछ भी नहीं पता चला। अब हम आ जाते हैं, अगला फैक्टर है, और अगले फैक्टर को चलो यहां पर ले लेते हैं, ठीक है। अगला जो फैक्टर है जिसके आधार पर हमें पृथ्वी को समझना है वह है तापमान। तापमान अर्थात जो है कि तापमान के आधार पर जैसे क्या हुआ कि आज तो हमें पता चल गया है कि अंदर की ओर जाने पर टेम्परेचर बढ़ता है, लेकिन पहला एक घटना कभी ना कभी पहली बार हुई होगी। लोग क्या हुए, अंदर की ओर गए और अंदर की ओर जैसे जैसे वह बढ़े तो उनको पता चला कि प्रत्येक 32 मीटर की गहराई पर एक डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ रहा है, ठीक है। और इसके आधार पर इन्होंने टेम्परेचर के आधार पर जब उनको ये रेट पता चला, इसका मतलब है कि 100 मीटर की गहराई पर टेम्परेचर कितना हो जाएगा, लगभग 3 डिग्री सेल्सियस बढ़ जाएगा। और 1 किलोमीटर की गहराई पर, है ना, 1 किलोमीटर की गहराई पर टेम्परेचर लगभग 30 से लेकर 32 डिग्री सेल्सियस बढ़ जाएगा। और लगभग 8 किलोमीटर की गहराई पर, 8 किलोमीटर की गहराई पर टेम्परेचर क्या हो जाएगा, लगभग 240 से लेकर 250 डिग्री सेल्सियस हो जाएगा। तो इसके आधार पर जब हम लोगों ने पृथ्वी को अंदर से देखने और समझने का प्रयास किया तो हमें यह जानकारी हुई, हमें यह पता चला कि भैया पृथ्वी का जो आंतरिक भाग है, पृथ्वी का जो आंतरिक भाग है वह तो क्या होगा, वह लिक्विड होगा। वह लिक्विड होगा। क्यों लिक्विड होगा? क्योंकि कुछ जो है कि एक हजार, एक हजार किलोमीटर की गहराई के बाद तापमान बहुत ज्यादा हो जाएगा। और इस आधार पर हम लोगों ने एज्यूम कर लिया था कि पृथ्वी क्या होगी, लिक्विड होगी। लेकिन अगर पृथ्वी हमारी लिक्विड होती तो पृथ्वी में इतना स्थायित्व तो नहीं होता। अर्थात हमारी जो पृथ्वी है, जैसे आप कभी नाव पर बैठिए तो नाव में भले, नाव में आप बैठे हुए हो, आप ठोस भाग पर बैठे हो ना, आप पानी में किसी जो है कि नहर हो सकती है, नदी हो सकती है, कोई जल का बहाव हो सकता है। जल में भले ही बहुत ज्यादा गति ना हो, लेकिन नाव आप इतनी स्थायी नहीं रहेगी जैसा कि आप किसी ठोस सतह पर, जैसे एक आप मिट्टी के ढेर पर खड़े होइए, नाव पे खड़े होइए, नाव भले ही पानी पर हो, पानी गति ना कर रहा हो, लेकिन उसमें स्थायित्व तो कम होगा, है ना, उसमें ऐसे ऐसे करोगे तो गिर जाओगे। तो यह हुआ कि अगर पृथ्वी का जो आंतरिक भाग है, अगर इस टेम्परेचर के हिसाब से तो क्या होना चाहिए, लिक्विड होना चाहिए, क्योंकि चट्टानें कितनी ठोस रहेंगी, 1000 डिग्री सेल्सियस पर, 2000 डिग्री सेल्सियस पर चट्टान। बाकी ऐसा कोई तत्व थोड़ी है जो कि 5000 डिग्री सेल्सियस पर ठोस रह सके, कोई ऐसा तत्व तो है नहीं। तो जितने भी पृथ्वी पर ज्ञात तत्व हैं वो अधिकांशतः 1100 से लेकर 1200 डिग्री सेल्सियस के बाद मेल्ट ही हो जाते हैं। तो ये आ, पहले एज्यूम कर लिया गया कि टेम्प अंदर से क्या होगा, पृथ्वी लिक्विड होगा। लेकिन फिर कुछ लोगों ने यहां पर क्या कहा कि भैया अगर पृथ्वी अंदर से लिक्विड होती तो इतना स्थायी तो नहीं होता, स्थायी तो नहीं होता। तो इसमें फिर से इसको देखने और समझने का प्रयास किया गया, और पृथ्वी को जब अंदर से देखने और समझने का प्रयास किया गया, कई जगहों पर हम लोगों ने रेज के माध्यम से अर्थात किरणों के माध्यम से और अन्य आधारों पर हमने पृथ्वी के आंतरिक भाग का अनुमान लगाने का प्रयास किया कि कितना अनुमान होगा। तो हमें पता चला कि यह जो 32 मीटर की गहराई, प्रति 32 मीटर की गहराई पर जो एक डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ता है ना, यह पृथ्वी के ऊपरी भाग में ही होता है। यह पृथ्वी के ऊपरी भाग में। इसका क्या मतलब हुआ, मान लो यह हमारी पृथ्वी, तो पृथ्वी के जो ऊपरी भाग से हम नीचे की ओर जाएंगे तो स्टार्टिंग में यह होता है कि प्रत्येक 32 मीटर की गहराई पर एक डिग्री अर्थात वन डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़ता है। लेकिन जैसे जैसे हम गहराई में जाएंगे, ये जो दर है, दर का मतलब होता है रेट, इंग्लिश में बोलते हैं कि प्रत्येक मीटर की, प्रत्येक कुछ मीटर की गहराई पर कितना टेम्परेचर बढ़ेगा, ये इसका रेट हुआ। तो हमें पता चला कि पृथ्वी के ऊपरी भाग में ही ये क्या है, ये दर हमें देखने को मिलेगी। जब हम अधिक गहराई में जाते हैं तो टेम्परेचर तो बढ़ता है, लेकिन प्रत्येक 32 मीटर की गहराई पर वन डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर नहीं बढ़ता है। अर्थात ज्यादा हम गए जाएंगे, हो सकता है 60 मीटर 70 मीटर की गहराई पर जाएं तब वन डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर बढ़े। ये बात कहां हो रही है, आंतरिक भाग। ऊपरी भाग में जो पृथ्वी की ऊपरी परत है, यहां पर तो क्या होता है, प्रत्येक 32 मीटर की गहराई पर टेम्परेचर वन डिग्री सेल्सियस बढ़ता है। अब देखिए इन चीजों के आधार पर, एक सेकंड देना बच्चों, इन चीजों के आधार पर कुछ हम लोगों ने निष्कर्ष निकालने का प्रयास किया तो यह पता चला कि कई जगहों पर जो ज्योग्राफर्स हैं उन्होंने बहुत से डिवाइस, बहुत से इक्विपमेंट का यूज किया, कुछ चीजों को अंदर तक डालकर टेम्परेचर को रिकॉर्ड करने का प्रयास किया, कुछ जगहों पर ड्रिलिंग करके कुछ गहराई तक हम लोगों ने अपने कुछ इक्विपमेंट को पहुंचाया और हमें यह पता चला कि अगर कोई क्षेत्र ऐसा है जहां पर ज्वालामुखी है, जहां पर ज्वालामुखी की घटना होती है, तो वहां पर 43 किलोमीटर की गहराई पर, समझिएगा 43 किलोमीटर की गहराई पर जो टेम्परेचर है वह 1000 डिग्री सेल्सियस तक हो सकता है। इसको मैं यहां पर लिख दे रहा हूं, ठीक है, कितना, 1000 डिग्री सेल्सियस। लेकिन अगर कहीं पर ज्वालामुखी की घटना नहीं हो रही है तो हो सकता है वहां पर 40 किलोमीटर की गहराई पर जब आप जाओ तो टेम्परेचर मात्र क्या हो, 500 डिग्री सेल्सियस हो। अर्थात कुछ ज्योग्राफर्स क्या हुए उन क्षेत्रों में, जैसे आप जापान के आसपास का क्षेत्र देख सकते हैं, जो एंडीज पर्वत आपने सुना होगा, रॉकीज पर्वत सुना होगा, जहां पर ज्वालामुखी की क्रिया बार-बार होती है। तो वह ज्वालामुखी की क्रिया जहां बार-बार हो रही है उन क्षेत्रों में गए तो उन्होंने कुछ निश्चित गहराई तक क्या किया, टेम्परेचर को रिकॉर्ड किया और उसके आधार पर आगे टेम्परेचर क्या होगा उसकी उन्होंने कल्पना की, उसको एज्यूम किया। तो उन्होंने यह निष्कर्ष निकाला कि जो क्षेत्र ज्वालामुखी के पॉइंट ऑफ व्यू से सक्रिय हैं वहां पर 43 किलोमीटर की गहराई पर वन थाउजेंड, एक हजार डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर मिलेगा, और जो सक्रिय नहीं है, जो क्षेत्र ज्वालामुखी के पॉइंट ऑफ व्यू से सक्रिय नहीं है, ठीक है, यहां पर लिख लीजिए सक्रिय नहीं, तो वहां पर 40 किलोमीटर की गहराई पर जब जाओगे तो आपको मात्र जो है कि 500 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर देखने को मिलेगा। इसका मतलब ये हुआ, यहां से निष्कर्ष जो निकाल सकते हैं कि पृथ्वी के अंदर जब आप जाएंगे तो सभी स्थानों पर, सभी स्थानों पर, सभी स्थानों पर तापमान बढ़ने की जो दर है, तापमान बढ़ने की जो दर है वह एक समान नहीं, वह एक, यहां पर थोड़ा सा इसका एक समान नहीं होता। क्लियर, एक समान नहीं होता। फिर भी मैं आपको कुछ टेम्परेचर बता देता हूं जो आपसे प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है। तो कुछ गहराई पर आपसे जो टेम्परेचर पूछा जा सकता है वह मैं बता देता हूं किस गहराई पर कितना होगा, ठीक है। जैसे आपसे पूछा जा सकता है कि पृथ्वी के 100 किलोमीटर की गहराई पर टेम्परेचर कितना होगा, तो आप बताइएगा 1100 से लेकर 1200 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर होगा।
अगर आपसे पूछ लिया जाए कि भैया 400 किलोमीटर, ये क्या है, किलोमीटर है, है ना, और ये क्या है, डिग्री सेल्सियस में तापमान है, इधर तापमान, ठीक है। तो अगर आपसे पूछ लिया जाए कि 400 किलोमीटर की गहराई पर टेम्परेचर, तो आप बताइएगा कि लगभग 1500 डिग्री सेल्सियस। अगर आपसे पूछ लिया जाए 700 किलोमीटर की गहराई पर टेम्परेचर कितना होगा, तो आप बताइएगा कि लगभग 1900 होगा। अगर आपसे यहां पर लिख रहा हूं क्योंकि यहां पर, अच्छा ठीक है, अगर आपसे पूछ लिया जाए 2900 किलोमीटर की गहराई पर टेम्परेचर कितना होगा, यहां पर मैं लिखूंगा तो क्लियर नहीं, इसलिए यहां पर लिख रहा हूं। तो अगर आपसे पूछ लिया जाए 2900 किलोमीटर की गहराई पर, तो आप बताइएगा लगभग 37 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर है। और अगर आपसे पूछ लिया जाए 5100 किलोमीटर की गहराई में टेम्परेचर कितना होगा, तो लगभग बताइएगा 4300 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर हमें देखने को मिलता है। ये आपके लिए प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। अब देखो, आपका तुरंत एक दिमाग कह रहा होगा कि गुरुजी कुछ गड़बड़ हो रहा है। आपने अभी मुझे बताया और मैंने ही खुद बोला कि 1200 डिग्री सेल्सियस पर उसके बाद जितनी चीजें होती हैं वो लिक्विड स्टेज में आ जाती हैं। फिर इसका मतलब हम यही कहना चाह रहे हैं कि पृथ्वी में जब इतनी गहराई में इतना टेम्परेचर होगा तो वह लिक्विड होगा, लेकिन नहीं, ऐसा नहीं। देखो अभी आप क्या करो कि जो है एक गेंद लो, है ना, और उस गेंद को, प्लास्टिक की गेंद लो और उसको गैस पे ले जाकर ऐसे रख दो। कुछ देर में क्या हो जाएगा, मेल्ट हो जाएगा। अब देखो उसी गेंद को अब क्या करो, उस पर पहले दस हजार कुंटल का वजन डालो, तो गेंद जो इतनी बड़ी थी हो सकता है इतना पॉइंट बन जाएगा, और चूंकि दबाव पड़ा तो उसका घनत्व तो क्या होगा, बढ़ जाएगा। अब उस गेंद को उसी गैस पे रखो, क्या उतनी ही जल्दी अब गेंद पिघलेगी? नहीं। तो पृथ्वी अंदर से, अभी हमें यह नहीं मान लेना है कि पृथ्वी अंदर से क्या है, लिक्विड है, क्योंकि हमने अभी प्रूव किया पृथ्वी के जब ऊपरी परत से हम जब नीचे की ओर जाएंगे तो क्या होगा, प्रेशर बढ़ेगा, और प्रेशर बढ़ने के कारण जो चट्टाने यहां पर 1500 degree Celsius, 1900 degree Celsius, 3700 degree Celsius और 4300 डिग्री सेल्सियस पर जो पिघल सकती थी वह नहीं पिघलेंगे, क्योंकि प्रेशर क्या है, ज्यादा। प्लास्टिक का आप क्या करो, ये टुकड़ा लो और इसको ले जाकर गैस पे रख दो, मेल्ट हो जाएगा। लेकिन इस प्लास्टिक पर पहले खूब ज्यादा दबाव डाल दो और फिर इसको रखो आप गैस पे, ये आसानी से नहीं पिघलेगा। अर्थात दबाव क्या होगा, किसी चट्टान को पिघलना भी चाहेगा तो पिघलने नहीं देगा। इसका मतलब यह है कि अगर हम ये देखें कि भैया तापमान के आधार पर हमें क्या पता चला, तो हमें तापमान के आधार पर यह पता चला कि निश्चित कुछ गहराइयों तक हम बस ये पता कर पाए कि अलग-अलग गहराई पर पृथ्वी का तापमान अलग होता है। बाकी हमें यह अभी तक नहीं क्लियर हो पाया कि पृथ्वी अंदर से एग्जैक्टली है क्या। क्लियर?
कुछ लोग, एक स्टूडेंट हैं वो लिखते हैं कि फ्रेंड आप सब कुछ लिख पा रहे हो क्या, मैं समझ तो सब कुछ रही हूं, लिख कुछ भी नहीं। देखो बच्चे, अभी फोकस करो समझने पर। हाँ, आपको क्या करना है, अगर आप लोग इसको लिखते हुए नहीं समझ पा रहे हो तो इसका मतलब यह है कि आप mukherjee nagar के Educator से पहले नहीं पढ़े हो। मेरे पास विकल्प था, मैं स्लाइड लाता और उसको लाइन बाय लाइन पढ़ते चला जाता, लेकिन मैंने आपसे वादा किया था क्लास की क्वालिटी ऐसी होगी जो दो लाख, जो उन बच्चों ने दो लाख रुपए देकर किसी कोचिंग संस्थान में एडमिशन लिया होगा उसकी क्लास फीकी पड़ जाए। उसके लिए जरूरी है मैं वही अप्रोच अपनाऊं जो mukherjee nagar के ऑफलाइन क्लासेस में मैं अपनाते आया हूं, जहां पर प्रूव कर सकूं। तो अगर आप लोग नोट्स साथ ही साथ नहीं बना रहे, दोबारा क्लास देख लेना, नोट्स बनाने के लिए दोबारा क्लास देख लेना, लेकिन अभी समझने का प्रयास करो। और एक बार अगर समझ लिया और नोट्स बना लिया, मैं सही बता रहा हूं, कोई आपके सामने कितना भी Geography का जानकार हो, जिसने पोस्ट ग्रेजुएशन किया होगा, ग्रेजुएशन किया होगा, है ना, या जिसने मेंस भी दिया होगा Geography से ना, वो आपके सामने टिक नहीं पाएगा। ये मेरी गारंटी है। बहुत से स्टूडेंट लिख रहे हैं कि हम समझ भी पा रहे हैं, है ना, बहुत से कह रहे हैं कि हम समझ भी पा रहे हैं, नोट भी कर रहे हैं। अभी देखो, मेरा उद्देश्य यह है कि आपको आंसर राइटिंग, अभी देखो मैंने आपको एक चीज और दिखाया ना कि एक इमेज दिखाऊंगा और पूरे चैप्टर का जो क्रक्स है, पूरे चैप्टर का जो क्रक्स है इस इमेज में छुपा हुआ है। लेकिन अगर मैं डायरेक्ट यहां पर आ जाऊं तो नहीं समझ पाऊंगा। और फिर मैं क्या करूंगा, देखो आपको मुख्य परीक्षा के प्रश्न दिखाऊंगा कि कैसे प्रश्न पूछे जा चुके हैं। इन प्रश्नों को सॉल्व करने के लिए जरूरी है कि जिस अप्रोच को मैं अपना रहा हूं उस अप्रोच से आप गुजरो। समझे बच्चे? ये अप्रोच इसलिए ताकि जो प्रश्न पूछे जा चुके हैं और पूछे जाएंगे उसको सॉल्व कर सको। ठीक है। सोनम सैनी के सर साइड में हो जाइए स्क्रीनशॉट लेने के लो साइड में हो जाता हूं, लेकिन मैं कब कब साइड में होऊंगा मुझे तो पता भी नहीं ना। लो मैं कमेंट तो हो गया, जल्दी ले लो, जल्दी ले लो स्क्रीनशॉट। हालांकि स्क्रीनशॉट से काम नहीं चलेगा बच्चों, क्योंकि कब मैंने यहां पर लिखा कब वहां पर लिखा समझ में नहीं आएगा। ठीक है, चलो आगे बढ़ें। तो कुल मिलाकर अभी तक का जो निचोड़ है ये है, कि भाई हम पृथ्वी की आंतरिक संरचना को अभी तक नहीं समझ पाए, अर्थात अभी भी हमारे लिए एक पहेली यह बनी हुई है कि पृथ्वी अंदर से कैसी है। यह हमारी जो पृथ्वी है अंदर से कैसी है ये भी अभी पहेली है। तो हम लोगों ने कितने फैक्टर हमको देखने थे, हमने ये वाले जो अप्राकृतिक स्रोत से इन तीनों को देख लिया, हमें इससे कुछ जानकारी मिली, कुछ इससे मिली, कुछ इससे मिली, लेकिन पूरी पृथ्वी अंदर से कैसी नहीं पता चल पाया। अब हम क्या करते हैं, इस चौथे फैक्टर को लेते हैं और वह है ज्वालामुखी क्रिया। ज्वालामुखी क्रिया के लिए आप इस इमेज को देखें। ज्वालामुखी का मतलब क्या होता है, जहां से ज्वालामुखी वह स्थान होता है जहां से गला हुआ पदार्थ निकलता है। इस गले हुए पदार्थ को आप देख पा रहे हो, ये गला हुआ जो पदार्थ है जब ये बाहर आता है तो इसी को बोलते हैं लावा। इसको क्या बोलते हैं, लावा। अच्छा, लावा क्या है, गला हुआ पदार्थ जिसका टेम्परेचर कितना है पता है, एक हजार, ग्यारह सौ, बारह सौ डिग्री सेल्सियस। इस गले हुए पदार्थ को हम लावा बोलते हैं। जब तक ये पृथ्वी के अंदर है तब तक इसको बोलते हैं मैग्मा, और जब ये पृथ्वी की सतह को तोड़कर ऊपर हमारे बीच में आ गया, मान लो हम लोग गांव में बैठे हुए, खेत खलियान में शाम को बैठे हुए, आप अभी क्लास पढ़ रहे हो और कहीं से जमीन फटे, गला हुआ पदार्थ आपकी तरफ दौड़े, समझ अब ठीक है ना? नहीं, अब नहीं रुक रही होगी, अब तो अब ठीक हो गया ना, अब तो ठीक हो गया। लाइट चली गई थी, लाइट चली गई तो, तो लाइट चले जाने से क्या होता ना, इंटरनेट रुक जाता है, लेकिन अब तो ठीक हो गया होगा। ठीक है, चले आगे बढ़ें। तो देखो, हमने कहा कि यह है ज्वालामुखी। इस ज्वालामुखी वह स्थान होता है जहां से गला हुआ कोई पदार्थ बाहर आता है। ये जो गला हुआ पदार्थ है जब तक पृथ्वी के अंदर है इसको बोलते हैं मैग्मा, और जब ये पृथ्वी की सतह को तोड़कर बाहर आ जाए इसको बोलते हैं लावा। तो जब हम लोगों ने ज्वालामुखी को देखा तो हम लोगों ने एक अनुमान लगाया कि ज्वालामुखी से क्या होता है। मैं यहां पर लिख लेता हूं, ठीक है। ज्वालामुखी से क्या होता है, गला हुआ पदार्थ बाहर आता है। और देखिए जब गला हुआ पदार्थ बाहर आ रहा है तो इससे हमें यह पता चला कि पृथ्वी के अंदर कोई एक ऐसी परत है जहां पर मैग्मा है, अर्थात जहां पर चीजें क्या है, पिघली हुई अवस्था में है, तभी ये पिघला हुआ जो पदार्थ है ये बाहर आता है। आपने देखा होगा कि अभी कुछ समय पहले आइसलैंड में क्या हुआ था, ज्वालामुखी की क्रिया हुई थी, तो गला हुआ जो पदार्थ है बहुत बड़ी मात्रा में निकलता है।
इससे स्टार्टिंग में हम लोगों ने अनुमान लगा लिया था कि जो पृथ्वी का आंतरिक भाग है वो गली हुई अवस्था में होगा। लेकिन फिर वही बात, अगर पूरी पृथ्वी अंदर से गली हुई अवस्था में होती तो पृथ्वी इतना ठोस ना होता, यहां पर ज्वालामुखी की क्रियाएं क्या होती, ज्यादा होती। तो यह हुआ कि ठीक है, ज्वालामुखी के आधार पर भी हम लोगों ने जब पृथ्वी को अंदर से देखने और समझने का प्रयास किया तो हमें यह जरूर पता चल गया कि भैया पृथ्वी के अंदर कोई एक परत है, कोई परत होती होगी जो गली हुई अवस्था में, जहां पर जो पदार्थ हैं वो गली हुई अवस्था में होते होंगे, और इस गली हुई अवस्था को चीजों को हम क्या बोलते हैं, मैग्मा। तो पृथ्वी के अंदर कोई परत है जहां पर गली हुई चीजें हैं, बस इससे हमें ज्वालामुखी के आधार पर यह भी यही पता चल पाया, इसके अलावा कुछ नहीं पता चल पाया। इसका मतलब देखो बच्चों, हम लोगों ने क्या कहा, हम लोगों ने एक चीज, यह एक, दो, तीन और चार इतने स्रोतों को हमने देख लिया, लेकिन अभी हमें जो जानकारी मिल पाई है वो ये है कि यह हमारी पृथ्वी और इस पृथ्वी के ऊपरी परत का घनत्व 2.8, पूरी पृथ्वी का जो घनत्व है वह 5.5 है। हम पृथ्वी के ऊपर किससे नीचे की ओर जब जाएंगे तो दबाव बढ़ेगा। हमने ये भी देखा कि नीचे की ओर जाएंगे तो तापमान बढ़ता है, और हमने आपको प्रत्येक किलोमीटर कितने किलोमीटर पर क्या टेम्परेचर वो बताया, और इससे यह पता चल पाया कि पृथ्वी के अंदर कोई ऐसी परत होगी जहां पर गला हुआ पदार्थ होगा, और यही गले हुए पदार्थ वाले भाग से क्या होता होगा, मैग्मा बाहर आता होगा। बस इतना पता चल पाया। इसका मतलब अब ये है, अब हम आ चुके हैं अपने लास्ट विकल्प पर, और वो है भूकंपीय तरंगे। तो अब यह जो लास्ट फैक्टर है ना, ये स्टेब्लिश कर देगा कि हमारी पृथ्वी अंदर से कैसी है। इसका मतलब है कि हमने अभी तक जो चार फैक्टर लिए, ये चार फैक्टर बस इसके लिए क्या कर रहे थे, बेस का काम करेंगे। ये चारों भी जरूरत थे, लेकिन अब हमें पूरी पृथ्वी की एक एक भाग की जानकारी मिलेगी इस फैक्टर के आधार पर। ठीक है, क्लियर है, क्लियर है, ठीक है। अब देखो, तो हम लास्ट वाला जो फैक्टर है लें और अब इसके आधार पर प्रूव कर दें अंदर से पृथ्वी कैसी है। क्लियर है? बताइए सब लोग, एक बार थंबनेल बता दीजिए।
आप सब लोग Telegram पर जरूर जुड़ जाओ बच्चे, सभी लोग Telegram पर जरूर जुड़ जाइए। Telegram चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन, जिससे क्लास की सूचनाएं आपको मिलती रहे। अब देखो, कुल मिलाकर अब हमें क्या करना है कि पृथ्वी की आंतरिक संरचना, आंतरिक संरचना को अब हमें समझ लेना है, क्योंकि पृथ्वी की आंतरिक संरचना को जानने के हमारे पास जो स्रोत थे वह कितने थे? पांच। पांच में पहला था घनत्व, इससे भी हमें बहुत कुछ नहीं पता चल पाया। दूसरा था दबाव, इससे भी बहुत कुछ, सभी से थोड़ा थोड़ा पता चला, बहुत कुछ नहीं। फिर हमने देखा तापमान, इससे भी बहुत कुछ नहीं पता चला। और हमने देखा ज्वालामुखी, इससे भी हमें बहुत कुछ नहीं पता चल पाया है। अब है वह है भूकंपीय तरंगे। इसके आधार पर हम क्या करेंगे, अब यही हमारे पास लास्ट विकल्प है। अब देखो, जब हम कहते हैं कि भैया यही लास्ट विकल्प है, इसका मतलब इस विकल्प में कुछ तो ऐसा है जो बता यह, जो कि यह बताने में सक्षम है कि पृथ्वी कैसी है। अगर यह भी सक्षम ना होता तो हमें कुछ और फैक्टर्स पर जाना होता, लेकिन सिर्फ इसी फैक्टर्स के आधार पर हम बता पा रहे हैं। इसका मतलब हम यह इसके आधार पर बहुत सी चीजों को देखने और समझने वाले हैं। क्लियर? चल, भूकंपीय तरंगे, ठीक है। तो भूकंपीय तरंगों क्या, अब देखिए भूकंप क्या होता है, सबसे पहले कुछ बेसिक चीजें जान लीजिए। तो भूकंप का मतलब क्या है, हम कहते हैं इसको पृथ्वी के अंदर से उत्पन्न होने वाला, भू मतलब पृथ्वी और पृथ्वी के अंदर से उत्पन्न होने वाला कंपन। तो अगर हम पृथ्वी के अंदर से, अंदर से क्या होता है, कंपन महसूस होता है, तो इसको बोलते हैं भूकंप। अच्छा, ये जो कंपन है एक प्रकार की क्या है, एनर्जी है ना, एक प्रकार की एनर्जी है। कैसी एनर्जी है, मान लो ये आपके घर का फर्श है, यहां पर क्या करो, आप कोई भारी चीज गिरा दो, भारी चीज गिराओगे, जब यहां पर भारी चीज गिराओगे तो जहां पर यह चीज गिरेगी उससे क्या होंगे, तरंगे चारों तरफ बढ़ेंगे। इसको समझने के लिए, इसको समझने के लिए क्या करिए कि आप सब लोग कभी ना कभी नदी के किनारे तो गए होंगे, नदी के किनारे गए, तालाब के किनारे गए, या फिर किसी गड्ढा, कोई गड्ढा था जिसमें पानी भरा हुआ, उसके किनारे बैठे हुए थे, है ना, बातचीत कर रहे थे कि दुनिया बड़ी बुरी है, है ना, बड़ी बेवफा लोग हैं यहाँ पर, किसी का कोई इमोशन समझता नहीं है, धोखा दे देते हैं लोग, है ना, चीटिंग कर लेते हैं, मुझसे क्या क्या वादे उसने किए थे, उसने किए थे, ऐसी मन में बातें आती हैं। फिर देखते हो कि सामने पानी है, एक पत्थर आप क्या करते हो, उठाते हो और पत्थर उठाकर पानी में फेंक देते हो।
मान लो यह आपने एक तालाब था, इसमें आपने क्या किया, यहां पर पत्थर फेंका, पत्थर यहां पर गिरेगा तो जब पत्थर गिरेगा तो आपने देखा होगा इससे चारों तरफ क्या होंगी, लहरें उत्पन्न होंगी। अर्थात आपने क्या किया, यहां पर एक एनर्जी उत्पन्न कर दिया। ये पानी ऐसे ठहरा था, आपने पत्थर फेंका, हलचल हुई, वहां से तरंगे आगे बढ़े। अब बताओ ये जो तरंगे हैं, ये तरंगे सभी, अब आपने क्या किया, पहले एक छोटा पत्थर फेंका, है ना, छोटा पत्थर फेंका, आपको अच्छा लगा, अरे चलो पानी में हलचल हुई। फिर आपने एक ईंट उठाया, उसको फेंका, और कई बार तो लोग खुद क्या कर देते हैं, कूद जाते हैं। तो जब देखो जितनी ही भारी चीज पानी में गिरेगी उतनी ही बड़ी तरंगे बनेंगी बनेंगी। ये तरंगे क्या है, एनर्जी है ना। ठीक इसी तरह से जब हमारे पृथ्वी के अंदर से कहीं पर अगर कोई झटका लगेगा तो उससे भी क्या होंगे, तरंगे उत्पन्न होंगी। और ये जो तरंगे हैं वह हमेशा एक जैसा व्यवहार करेंगे। जैसे इस पानी में आपने जो पहला पत्थर फेंका, मान लो वो 10 ग्राम का है, तो दोबारा भी अगर 10 ही ग्राम का आप पत्थर फेंकोगे तो वैसे ही तरंगे उत्पन्न होंगे। 10 ग्राम की जगह 1 केजी का फेंकोगे तो अलग तरंगे उत्पन्न होंगी। 10 केजी का 1 क्विंटल का कोई चीज फेंकोगे तो अलग तरंगे उत्पन्न होंगी। यही चीज तो होगा। अर्थात जैसे जैसे आप कोई चीज बदलते जाओगे तरंगों का व्यवहार बदलता जाएगा। तो जो भूकंपीय तरंगे हैं इनसे हमें जानकारी मिलती। क्यों? अब देखो, तो हमने कहा कि पृथ्वी के अंदर से उत्पन्न जो कंपन है ये क्या होती है, तरंग होती है। और जो तरंगों का व्यवहार है, समझिएगा, तरंगों का जो व्यवहार है वह निश्चित होता है, वह निश्चित होता है। अर्थात तरंगें एक कंडीशन में एक जैसा ही व्यवहार करती हैं। जैसे ये एक फर्श है, मैं यहां पर 10 केजी का कोई चीज गिरा दूं तो कुछ तरंगे झटका वहां तक पहुंचेगा। फिर से 10 केजी का गिराऊं, अब देखो कुछ भी नहीं बदला, जो चीज मैंने एक बार गिराई वही चीज मैं दोबारा गिरा रहा हूं, फिर से उसी तरह की तरंगे उत्पन्न होंगी। तरंगे तभी बदलेंगी, समझना, तरंगे तभी बदलेंगी जब मैंने अभी इस पर क्या है, टाइल्स लगा हुआ, इस टाइल्स की जगह मैं क्या करूं, मिट्टी भर दूं, है ना, मिट्टी भर दूं, तो मिट्टी में हो सकता है तरंग वहां तक ज्यादा दूर तक ना जा पाए। तो हमने अगर इस फर्श को हटाकर मिट्टी का ढेर लगा दिया तो तरंग का व्यवहार बदल जाएगा, हो सकता है तरंग ज्यादा दूर तक ना। या फिर अगर मैं क्या करूं, जो मैंने वजन गिराया है, पहले मैंने 10 केजी का गिराया, 10 कुंटल का गिराया, अब मैं उसका एक चौथाई वजन का कोई चीज गिराऊं तो फिर तरंगे क्या होंगे, अलग होंगे। अब देखो, हमने कहा कि जो तरंगे होती हैं जिनको हम कह रहे हैं भूकंपी तरंगे, जिनको हम कह रहे हैं भूकंपी तरंग, तो ये जो भूकंपी तरंगे हैं, समझिएगा, यह पृथ्वी के अंदर से उत्पन्न होती हैं। ये क्या होती हैं, पृथ्वी के अंदर से उत्पन्न होती हैं और पृथ्वी के अंदर से उत्पन्न होकर ये क्या करती हैं, ये बाहर की ओर आती हैं, अर्थात ये सतह तक आती हैं। सतह तक आने के दौरान ये पृथ्वी के अंदर से ही तो गुजरती हैं। तो जब यह पृथ्वी के अंदर से आ रही हैं तो जिस माध्यम से यह होकर आ रही हैं उस माध्यम की जानकारी यह लेकर आती हैं, यह उस माध्यम की जानकारी। अब देखो, जैसे हमने कहा, इसको समझने के लिए हम क्या करते हैं, एक्स, वाई और जेड तीन व्यक्तियों को लेते हैं, ठीक है, एक्स, वाई, जेड तीन व्यक्तियों को लेते हैं और हमने कहा कि एक्स जो है कि सड़क पर उसकी कुछ स्पीड है, ठीक है, वो सड़क पर किसी निश्चित स्पीड से दौड़ता है। फिर वह जो है कि किसी दलदल वाले भाग पर उसकी जो गति है कुछ अलग हो जाती है, और अगर कहीं तालाब हो तो उसकी गति क्या हो जाती, अलग हो जाती है। मान लो सड़क पर वह 10 किलोमीटर प्रति घंटा, दलदल वाले भाग पर 5 किलोमीटर और तालाब वाले भाग में 2 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से वह क्रॉस करता है। अब किसी दिन एक्स व्यक्ति आए और वो कहे कि भैया मैं 5 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड से दौड़ कर आया हूं, तो आप क्या कह दोगे तुरंत, अच्छा तुम दलदल वाले भाग से दौड़ कर आए हो, क्योंकि उसका व्यवहार निश्चित है। ठीक इसी दिन किसी दिन आके वो कहे आपसे कि भैया मैं 2 किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से आज दौड़ कर आया हूं, क्योंकि उसका व्यवहार आपको पता है कि सड़क पर उसकी कितनी गति, दलदल पर कितनी गति, तालाब पर कितनी गति, तो आप कह दो अच्छा आज तुम तालाब से आए, क्योंकि एक्स व्यक्ति का जो सभी कुछ क्या है वो निश्चित है। ठीक है, इसी तरह से ये जो भूकंपीय तरंगे हैं इनका व्यवहार क्या है हम लोगों ने सुनिश्चित कर लिया। आज से भूकंपीय तरंगे थोड़ी आ रही हैं, सैकड़ों वर्षों से भूकंपीय तरंगे आ रही हैं और सैकड़ों वर्षों से जो भूकंपीय तरंगे आ रही हैं इनको हमने बार बार क्या किया, बार बार नोट किया और बार बार नोट करके हमने इनको समझने का प्रयास किया तो हमें पता चला कि भैया इनका जो व्यवहार है ये तभी बदलता है जब क्या हो, जब भूकंपीय तरंगों का व्यवहार कब बदलेगा, जब या तो उनको एनर्जी में अंतर आए, कभी पृथ्वी के अंदर तेजी से झटका लगा तो तीव्र गति की भूकंपीय तरंगे, कभी धीमी गति का लगा तो धीमी गति की भूकंपीय तरंगे, है ना, या फिर कुछ अन्य चीजें परिवर्तित हों तभी बदलेगा। अदरवाइज भूकंपीय तरंगे जहां से होकर चलती हैं वो समान जानकारी देती हैं। जैसे मान लो ये लोहे का रॉड लो, इस पर आपने क्या किया, ऐसे डंड, आपने देखा होगा घंटी हम लोग बजाते हैं, तो किसी दिन आपने देखा होगा कि घंटी धीरे से बजती है, और अगर कोई व्यक्ति ऐसा है जो हैबिचुअल हो चुका है घंटी बजाने, तो डेली एक ही स्पीड में वो घंटी बजाता है, टिक टुक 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 टुक, ठीक।
और किसी दिन आपको घंटी लगाने के दे दिया जाए, आपको मजा आता, आप टक टक मारते हो, आवाज क्या होती है, बदल जाती है। लेकिन जब तक वह व्यक्ति जिसको हैबिट हो गई है डेली घंटी लगा, वो एक प्रकार की एनर्जी डालेगा उस पर, तो एक ही तरह की आवाज। अब आप उसको क्या करो, जिस ये मान लो वह लोहे का रॉड है जिस पर वो घंटी लगाकर आपके स्कूल की छुट्टी करता है, एक ही तरह की आपको आवाज सुनाई देती है, और ये बना हुआ है मान लो लोहे का। दूसरे दिन क्या करो, इतने ही बड़े आकार का आप तांबे की कोई चीज टांग दो और फिर से उसी चीज से जिस, जिस चीज से आप लोहे की रॉड पर मार रहे थे उसी तरह से अब तांबे की चीज पर आप इसको मारिए। अब देखना आवाज क्या होगी, बदल जाएगी। पता क्यों बदल गई? क्योंकि जिस चीज पर मारा जा रहा है वह लोहे की जगह अब क्या हो चुका है, तांबे का हो चुका है। तो एनर्जी क्या होगी, अलग तरीके से उत्पन्न होगी। ठीक इसी तरह से जब पृथ्वी के अंदर से भूकंपीय तरंगे आएंगी तो हमने भूकंपीय तरंगों को अलग-अलग तत्वों में, भूकंपीय जो तरंगे हैं, रुकिए यहां पर लिखें, जो भूकंपीय तरंगे हैं हमने बार-बार उनको पास करके उन पर एनर्जी प्रोड्यूस करके यह देख लिया कि भूकंपीय तरंगे किस प्रकार की चट्टान में, किस प्रकार की चट्टान में कितनी गति करती हैं, किस प्रकार की चट्टान में उनकी गति कैसी होती है और उनकी दिशा कैसी होती है। जैसे हम लोगों ने क्या किया, एक बड़े से पत्थर को लिया, उस पर हमने झटका मारा। हमने क्या किया, झटका मारा। तो हमने ये देखा कि जहां से झटका मारा वहां से तरंगे कैसे आगे बढ़े। एक चीज को हमने उसको नोट कर लिया और फिर हमने उतना ही झटका दूसरे चट्टान पर मारा जो कि अलग तत्व से बनी थी। इसी तरह से हमने दूसरे चट्टान को लिया तो हमें ये पता चल पाया कि भैया कि जैसे जैसे तत्व बदलते हैं, समझिएगा, जैसे जैसे चट्टान में चट्टान के तत्व बदलते हैं भूकंपीय तरंगों का व्यवहार बदल जाता है। जैसे जैसे चट्टान का घनत्व बदलता है भूकंपीय तरंगों का व्यवहार बदल जाता है। जैसे जैसे चट्टान में एनर्जी का लेवल हम कम और ज्यादा करते हैं भूकंपीय तरंगों का व्यवहार बदल जाता है। अब देखो है क्या, हम लोगों के पास पृथ्वी के पृथ्वी के आंतरिक भाग के विषय में जानने का जो सबसे विश्वसनीय स्रोत था, जो सबसे विश्वसनीय स्रोत था वह क्या था, भूकंपीय तरंगे। वह भूकंपीय तरंगे ही मिली। क्यों मिली? क्योंकि ये पृथ्वी के अंदर से होकर आ रहे थे, पृथ्वी के अंदर से। अब हम क्या करें, अगर इन तरंगों को हम इन तरंगों को हम ये देख लें कि किस तत्व में यह कैसा व्यवहार करती हैं, तो हम पृथ्वी के अंदर के इनके व्यवहार को डिकोड कर सकते हैं।
क्योंकि जितने भी पृथ्वी पर मिलने वाले तत्व हैं, अधिकांश तत्वों को हमारे पास हम लोगों ने रखा हुआ है। सब पर इन्हीं भूकंपीय तरंगों को पास करके हमने कुछ चीजों को चेक किया तो हमें पता चला कि जो भूकंपीय तरंगों का व्यवहार है, व्यवहार है वह एक निश्चित दशा में, निश्चित दशा में बिल्कुल एक जैसा ही रहता है। अर्थात भूकंपीय तरंगों की जो गति है और इनकी जो दिशा है, गति और दिशा में बदलाव तभी आता है, बदलाव तभी आता है जब भूकंपीय तरंगें जिस भाग से, मान लो यह भाग है, इससे होकर गुजर रही है, तो ये इसके लिए क्या हुआ, माध्यम हुआ। जैसे हमने अभी एक्स वाई जेड व्यक्ति को लिया, एक्स का जो है कि स्पीड कब बदल रही थी, सड़क पर था तो उसकी स्पीड अलग है ना, दलदल वाले भाग में अलग, पानी वाले भाग में अलग। ठीक इसी तरह से जब भूकंपीय तरंगे जिस क्षेत्र से होकर गुजरती हैं इनको बोला जाता है माध्यम। यह माध्यम क्या हो सकता है, यह माध्यम ठोस हो सकता है, यह द्रव हो सकता है। तो यह देखा गया कि ठोस अगर माध्यम होता है तो भूकंपीय तरंगों का व्यवहार अलग हो जाता है, द्रव होता है तो अलग हो जाता है। अर्थात भूकंपीय तरंगे, यह जो भूकंपीय तरंगे हैं ये पृथ्वी के आंतरिक भाग के विषय में, आंतरिक भाग के विषय में कुछ उसी रूप में जानकारी दे पाती हैं जैसे हम एक्सरे के माध्यम से जानकारी प्राप्त करते हैं या फिर अल्ट्रासाउंड के माध्यम से। अल्ट्रासाउंड के माध्यम से हम हम जो है कि शरीर के अंदर की जानकारी प्राप्त करते हैं। शरीर के अंदर की जानकारियों के लिए हम क्या करते हैं, एक्सरे कर लेते हैं, अल्ट्रासाउंड कर लेते हैं। या जो एक्सरे और अल्ट्रासाउंड की तरंगे क्या करती हैं, ये शरीर के अंदर जाती हैं और वहां की जानकारी हमें दे देती हैं। ठीक इसी तरह से जो भूकंपीय तरंगे हैं, चूंकि ये तो पृथ्वी के अंदर से ही आ रही हैं, बस हमें क्या करना था, इनको डिकोड करना था कि भैया अगर पृथ्वी अंदर से ठोस होगी तब भूकंपीय तरंग का व्यवहार क्या होगा, उसकी स्पीड क्या होगी, उसका डायरेक्शन क्या होगा, ठोस होगी तब क्या होगा, और अधिक ठोस होगी पृथ्वी तब उसका व्यवहार कैसा होना चाहिए। जितने भी पृथ्वी के अंदर मिलने वाले तत्व हैं, हमने पृथ्वी के बाहर भी चूंकि वो तत्व उपलब्ध हैं, हमने सब पर उसी तरह से भूकंपीय तरंग की तरह से एनर्जी प्रोड्यूस किया और एनर्जी प्रोड्यूस करके हमने यह समझने का प्रयास किया कि भूकंपीय तरंगें किस तरह का व्यवहार करती हैं और भूकंपीय तरंगों के व्यवहार के आधार पर हम लोग जो है कि पृथ्वी के आंतरिक भाग को समझने में काफी हद तक जो है कि सफल भी रहे। ठीक है, अब देखिए, तो हमने कहा कि हम भूकंपीय तरंगों को समझते हैं और भूकंपीय तरंगें क्या होती हैं, पृथ्वी के किसी आंतरिक भाग से उत्पन्न होती हैं। जहां से भूकंपीय तरंगें उत्पन्न होती हैं ना, उसको बोलते हैं फोकस। उस स्थान को जहां पर भूकंपीय तरंगें उत्पन्न होती हैं उसको बोलते हैं फोकस। और फोकस से होकर तरंगे जब सतह की ओर आती हैं तो सबसे पहले पृथ्वी के जिस सतह पर भूकंपीय तरंगे झटका मारती हैं इसको बोलते हैं एपिसेंटर, इसकी बोलते हैं एपिसेंटर। तो अब देखिए फोकस क्या हुआ, जहां पर भूकंपीय तरंगे उत्पन्न हुई और वहां से गति करते हुए वह जहां पर सबसे पहले पृथ्वी के सतह पर झटका मारती हैं उसको बोलते हैं एपिसेंटर। अर्थात फोकस से लेकर एपिसेंटर तक की जानकारी भूकंपीय तरंगे लेकर आती हैं और इन्हीं को हमें डिकोड करके यह पता करना होता है कि पृथ्वी अंदर से कैसी है। ठीक उसी तरह से जैसे हम एक्सरे और अल्ट्रासाउंड के माध्यम से कोई किसी के शरीर में प्रवेश तो नहीं करता, लेकिन इन्हीं के तरंगों के माध्यम से हम शरीर के अंदर की जानकारी प्रदान कर देते हैं। ठीक इसी तरह से भूकंपीय तरंगे पृथ्वी के अंदर से होकर आती हैं और उनके माध्यम से हमें जानकारी प्राप्त होती है। इसीलिए दो भूकंपीय तरंगे, एक है पी और दूसरा है एस, इनको हम बोलते हैं बॉडी वेव। बॉडी वेव और बॉडी वेव इसलिए बोलते हैं क्योंकि पृथ्वी के आंतरिक भाग की हमको जानकारी देते हैं। अच्छा, पी क्या है, इसको बोलते हैं प्राइमरी तरंग, इसको बोलते हैं प्राइमरी, और एस को बोलते हैं सेकेंडरी, सेकेंडरी तरंग, ठीक है। अर्थात इसको प्राथमिक तरंग, इसको द्वितीयक तरंग। ये जो प्राथमिक तरंग है इसकी गति क्या होती है, सर्वाधिक होती है। इसकी गति क्या होती है, सर्वाधिक। और इसकी विशेषता यह है कि भैया यह बहुत जो है कि ऐसी तरंग है जिसको आप अगर ठोस भाग से गति करवाओगे, अगर अर्थात इसमें जो एनर्जी होती है वह ठोस भाग से भी गुजर जाती है और द्रव से होकर भी गुजर जाती है, गैस से होकर भी गुजर जाती है। और गति क्या है ज्यादा। जो सेकेंडरी तरंग है इसकी गति क्या होती है, पी से कम होती है, गति पी से कम। लेकिन जो सबसे बड़ी विशेषता है वह सिर्फ और सिर्फ ये ठोस में गति करती है, सिर्फ और सिर्फ ये ठोस में। इसका मतलब है कि अगर पृथ्वी के किसी हिस्से में, समझ लीजिएगा, पृथ्वी के किसी हिस्से में अगर मान लो कि आपको पता चलता है कि भैया यहां पर एस तरंग नहीं है, एस तरंग यहां पर नहीं है, तो समझ जाइएगा ये वाला भाग क्या है, लिक्विड है, क्योंकि यह सेकेंडरी तरंग क्या करती है, एस जो है कि जब यह लिक्विड वाले स्टेज में पहुंचती है तो उसको पार नहीं कर पाती। जैसे आप में से बहुत से लोग ऐसे होंगे जो अच्छा दौड़ते भी हैं और कहीं पानी भी आए तो कूद कर पार कर जाते हैं, जैसे कमांडो वगैरह आपने देखे होंगे, उनको ट्रेनिंग होती है कि भैया कैसा भी विषम रास्ता हो तुम्हें तो अपने लक्ष्य पर पहुंचना है। कुछ लोग ऐसे होते हैं कि जिनको दौड़ना तो आता है, तैरना नहीं आता। तो अगर कोई व्यक्ति है जिसको दौड़ना आता है, तैरना नहीं आता, तो उससे कहो कि भैया तुम 10 किलोमीटर दौड़ो, तो 10 किलोमीटर दौड़ो और आपको मालूम चला 2 किलोमीटर गड्ढा है, वो वहीं पर जाकर क्या हो जाएगा, रुक जाएगा, वह उसको पार नहीं करेगा। तो जब आप उससे पूछोगे तुम पार क्यों नहीं किए, तो कहेगा पानी था। तो आप समझ जाओगे कि ये कौन सा इंसान है जो पानी वाले भाग को क्रॉस नहीं कर सकता। वहीं ये वाला जो है प्राइमरी जो तरंग है, कमांडो जैसा है, ये इसके सामने कुछ भी दे दो तो कूदता हुआ चला जाएगा। लेकिन अगर कोई सेकेंडरी तरंग है, है ना, और ये कहीं पृथ्वी के अंदर नहीं मिलती है, तो हम इससे क्या अनुमान लगा सकते हैं कि पृथ्वी का वह हिस्सा क्या होगा, लिक्विड जैसा होगा। कुल मिलाकर यहां पर समझिए, जो भूकंपीय तरंगे हैं, जो भूकंपीय तरंगे हैं, है ना, इनकी, इनको हमने क्या किया, इनके व्यवहार के आधार पर हम लोग पृथ्वी को अंदर से समझने का प्रयास करते हैं। और ये जो भूकंपीय तरंगे हैं, इनको हमने देखा कि भैया जब घनत्व तो क्या होता है, ज्यादा होता है, तो भूकंपीय तरंगों की गति क्या होती है, ज्यादा होती है। इसका मतलब यह है कि पृथ्वी के किसी भाग में, समझिएगा, पृथ्वी के किसी भाग में अगर इनकी क्या है, भाग में इनकी गति क्या है, ज्यादा है, तो हम तुरंत समझ जाएंगे, हमें निष्कर्ष निकाल लेना चाहिए वहां पर क्या होगा, घनत्व तो ज्यादा है। और देखो घनत्व तो किसका ज्यादा होता है, तीन हमारे पास स्टेज होती है, किसी भी पदार्थ की तीन स्टेज होती है। पहला होता है सॉलिड, दूसरा है लिक्विड और तीसरा है गैसेस। तो देखो सॉलिड का घनत्व तो क्या होता है, डेंसिटी सर्वाधिक होता है, उससे कम होता है लिक्विड का, और गैस का जो डेंसिटी है वो सबसे कम होता है। तो पृथ्वी के आंतरिक भाग में मान लो कोई भूकंपीय तरंग है, वो यहां तक आई, उसकी स्पीड ज्यादा थी, फिर इसके बाद यहां पर पहुंचते समय उसकी गति कम हो जाती और फिर बढ़ जाती। इसका मतलब यहां वाला जो भाग था इसका घनत्व तो क्या होगा, कम रहा होगा, तभी तो क्या हुआ, गति में कमी आई। और यहां पर गति क्या हुई, बढ़ गई, इसका मतलब यहां पर घनत्व तो बढ़ गया होगा। क्लियर? क्या यहां तक समझ पाए? क्या यहां तक समझ पाए? क्या यहां तक समझ पाए? प्लीज बताइए, सब लोग बताओ, सब लोग बताओ, सब लोग बताइए, सब लोग बताइए, सब लोग बताइए, सब लोग बताइए। देखो जिस तरह से मैं समझा रहा हूं बस इसको समझ लो बच्चों, ठीक है।
ठीक, दूसरा, अब देखिए हमने कहा कि घनत्व के अनुसार गति बदलेगी। दूसरा, ये जो भूकंपीय तरंगे हैं, हमने ये भी देखा है कि इनकी जो दिशा है, इनकी जो दिशा है वह समान घनत्व वाले स्थान में, समान घनत्व वाले भाग में, समान घनत्व वाले भाग में इनकी जो दिशा है, दिशा है वह सीधी होती है, सीधी होती है। अर्थात मान लो भूकंपीय तरंग यहां से प्रोड्यूस हुई, इधर की ओर बढ़े, तो ये तब तक सीधी बढ़ेगी, सीधी डायरेक्शन में चलेगी जब तक ये पूरी चट्टान एक जैसा है। मान लो यह लोहे का बना हुआ है, ग्रेनाइट का बना, किसी भी चीज का बना हुआ, जब तक ये एक जैसा है तब तक ये सीधी डायरेक्शन। लेकिन जैसे इसका घनत्व बदले, मान लो यहां पर ये जो भाग था इसमें लोहे वाले तत्व थे, लोहे, तो ये सीधा यहां पर, यहां पर आया तो यहां पर अभ्रक मिल गया, इसको मिल गया अभ्रक। अभ्रक क्या होता है, लोहे से कमजोर होता है, तो यहां पर आकर भूकंपीय तरंगों की दिशा बदल सकती है। अर्थात दिशा में इनके जो है भूकंपीय तरंगों की दिशा में जो परिवर्तन तभी आता है जब क्या हो, माध्यम बदले। जैसे मान लो आप यहां से अपने घर के लिए निकले तो आपके लिए इस जो सड़क है सीधा है तो आप सीधे पहुंच जाओगे। आप डेली इसी रास्ते से आते हो, डेली इसी रास्ते से जाते हो, लेकिन एक दिन आपने देखा कि भैया यहां तो बीच में क्या हो रहा है, आग लगी पड़ी है, तो आप क्या करोगे, रास्ता बदल कर चले जाओगे। क्यों रास्ता बदला? जब आपको लगा कि यहां पर कुछ दिक्कत है, पहले जैसा आपको सड़क नहीं मिली। दूसरे दिन आपने देखा कि यहां पर कोई कंस्ट्रक्शन का काम आ रहा है, ये बंद हुआ है, तो आप रास्ता बदल लोगे। आपने किसी दिन देखा कि भैया यहां तो गड्ढा करके पानी भर दिया गया, तो अब क्या करोगे, आप यह जो है कि रास्ता अपना लोगे। अदरवाइज आप डेली सीधे रास्ते से आते थे। ठीक इसी तरह से भूकंपीय तरंगें भी क्या होती हैं, वैसे तो एकदम सीधी चलती हैं, लेकिन वह अपनी दिशा में परिवर्तन तभी करती हैं, वह अपनी दिशा में परिवर्तन तभी करती हैं जब उनका माध्यम बदल जाता है। जैसे ही माध्यम बदलता है वह अपनी दिशा को भी क्या कर लेती हैं, बदल लेती हैं। और जब दिशा बदल रही हैं, अब मान लो पृथ्वी के अंदर आपको कहीं ऐसे पता चला कि भैया ये भूकंपीय तरंगे, रुको इसको, इसको यहां पर ले लीजिए, मान लो यहां पर भूकंपीय तरंगे यहां से ऐसे आकर यहां पर ऐसे गुजर गए, तो इनको जाना तो सीधा चाहिए था, लेकिन ये क्या हुआ, ये अपना दिशा बदल रहे हैं। और जब दिशा बदल रही हैं तो समझ जाइएगा यहां पर कुछ ऐसा है जिससे होकर ये भूकंपीय तरंगे नहीं पहुंच पा रही। क्लियर?
क्या यहां तक हम समझ पाए? अब देखो, तो ये जो भूकंपीय तरंगों की जानकारी है, इसी के आधार पर अब जो है कि एक संस्था है जिसका नाम है आई यू जी जी, अर्थात international union of geodesy and geophysics. इसने क्या किया है, पृथ्वी का, पृथ्वी को कुछ हिस्सों में डिवाइड किया है, और पृथ्वी के जो हिस्सों में डिवाइड किया है इसका मतलब है कि यह मान लो यह हमारी पृथ्वी, तो पृथ्वी को बताया कि भैया ऊपर वाला भाग, नीचे वाला भाग और सबसे केंद्र वाला भाग ये कैसा है, किस रूप में है, इसका क्या नामकरण किया गया है, ये सब किसने किया, इसने international union of geodesy and geophysics ने। लेकिन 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 यह जो संस्था है इसने जो भी पृथ्वी के आंतरिक भागों के विषय में जानकारी दी उसका आधार क्या है, भूकंपीय तरंग। अर्थात जितना अभी हमने भूकंपीय तरंगे के विषय में और इसके अलावा जो चार सोर्स हमने घनत्व, दबाव, तापमान और ज्वालामुखी को देखा, उसके आधार पर अब यह संस्था क्या करेगी, हमें चित्र देगी, और जो यह चित्र देती है वह कुछ इस रूप में होता है। इस रूप में कैसे कि मान लो, एक सेकंड, ये देखिए, मान लेते हैं पृथ्वी है, तो उसने कहा कि भैया इसकी, यह इसका कुछ नाम है, क्या नाम दिया है मैं आगे बताऊंगा। इसका भी उसने नाम दिया, इसका भी नाम दिया, इसकी भी विशेषता बताई, इसकी भी विशेषता बताई, इसकी भी विशेषता बताई, क्या क्या विशेषता बताई और कैसे अभी तक की जानकारियों को यूज करते हुए हम देखो इसने क्या किया, यह हमारी पृथ्वी, तो इस पृथ्वी का यह हमने एक टुकड़ा लिया है, यह एक टुकड़ा लिया है, इस टुकड़े में आपको ये बहुत सी चीजें देखने को मिलेंगी। लेकिन इनको अगर मैं अभी आज करवाऊं, मतलब जो international union of geodesy and geophysics ने जो पृथ्वी के तीन भाग बताए हैं, उनके कुछ उपभाग बताए हैं, जिसका आधार अभी तक की हमारी जानकारी है, अगर मैं वह बताने लगूं तो कम से कम अभी भी दो घंटे मुझे लग जाएंगे, और मुझे पता है आप थकने लगे हो, इसलिए आगे की जो जानकारी है कि पृथ्वी अंदर से कैसी है, अब हमारे जितने लॉजिक वाली चीजें थी वह कंप्लीट हो चुकी हैं। अब हमें क्या करना है, पृथ्वी के एक एक भाग को देखना है और उसकी विशेषताओं को समझना है, और वह विशेषताएं क्या होंगी जो हमने चार आधार देखे हैं और भूकंपी तरंगों की जो जानकारी है उसके आधार पर जो जानकारी मिली है उसी को बस हम इनपुट डालते चलेंगे तो हम देखेंगे कि पृथ्वी के ऊपरी भाग में जो हमने जाना है वो सब फिट हो जाएगा, यहां पर फिट होगा, यहां पर फिट होगा। अर्थात पांच ही आधार थे, पांचों आधारों को हमने समझ लिया है, सिर्फ हमने नहीं समझा, ज्योग्राफर्स ने भी समझा है। और यह international union of geodesy and geophysics, इसमें कौन लोग हैं, ज्योग्राफर्स ही हैं। तो वह क्या करेंगे, अब अपनी जानकारियों को, ये जितने भी सोर्स हैं जो मैंने आपको बताया, इसी के आधार पर वो पृथ्वी को कुछ हिस्सों में बांटेंगे और उसके जो लॉजिक होंगे वो हम देख चुके हैं। मैं बताते चलूंगा कि देखिए मैंने आपको ये बताया था और ये संस्था यही बात कह रही है। तो कल इसके आगे की जर्नी हम लोग तय करेंगे और कल की जो क्लास की टाइमिंग होगी सेम पाँच बजे, तो 5 पीएम पर कल हम लोग इस क्लास को आगे बढ़ाएंगे। और कल ही मैं आपसे बात करूंगा क्रस्ट के विषय में, कल ही मैं आपको बात करूंगा मेंटल के विषय में, कल ही आपसे बात करूंगा कोर के विषय में, कल ही मैं आपको बताऊंगा सियाल क्या है, सीमा क्या है, नीफे क्या है, और कल ही मैं बताऊंगा कि भूकंपीय छाया क्षेत्र क्या होता है, ये सभी चीजें। और कल ही मैं आपको इसके प्रश्न भी दिखाऊंगा और यह इमेज भी कल ही बनाकर मैं इस्टेब्लिश करूंगा और आपको देखना पूरा चैप्टर दोबारा पढ़ने की जरूरत नहीं। जब ये कल चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा तो सिर्फ इस चैप्टर को आप इस इमेज को देखकर पूरा रिवाइज करो। जितने लॉजिक मैं दे रहा हूं और कल भी दूंगा वो सब इस इमेज में छुपा हुआ है। इसका मतलब है कि आज से एक महीने, दो महीने, चार महीने, छह महीने, चार साल, दो साल, कितने समय बाद भी जब आप इस चैप्टर को रिवाइज करोगे पूरा चैप्टर नहीं पढ़ना होगा, सिर्फ और सिर्फ आपको यह जो एक इमेज है इस पर कल मैं जब आपको समझाऊंगा, चीजों को स्टेब्लिश करूंगा, इसको ध्यान से देख लीजिएगा, सिर्फ इस इमेज को देखिएगा, पूरा चैप्टर रिवाइज हो जाएगा। समझ पाए? तो यहां तक हम लोग समझ पाए हैं कि नहीं? क्या हम लोग यहां तक की चीजों को समझ पाए हैं कि नहीं? प्लीज मुझे बता दीजिए। और एक बच, बच्चों एक बात बताओ कि ये नया प्लेटफॉर्म आपके लिए स्टार्ट किया गया है, आप जब तक वीडियो को शेयर नहीं करोगे लोगों तक, तब तक लोगों को कैसे पता चलेगा कि फ्री की इतनी शानदार क्लास हो रही है। तो थोड़ा सा मैं आपसे कहूँगा कि आपको अपनी तरफ से जब कोई एजुकेटर आप इतनी बड़ी चीज़ें छोड़कर, लाखों का पैकेज छोड़कर आपके साथ इतना मेहनत कर रहा है, तो थोड़ा सा आप भी अपना सहयोग दिखाइए, अधिक से अधिक लोगों तक वीडियो को शेयर कीजिए ताकि सभी लोगों को क्लास की सूचनाएं मिल सकें। ठीक है, तो शेयर जरूर किया करो बच्चों, जरूर शेयर किया करो, ठीक है, प्लीज जरूर शेयर किया कीजिए, ठीक है। और जैसा कि हमने कहा, हमारे जो Telegram चैनल है उससे जरूर जुड़ जाइएगा, जिससे क्लास की सूचनाएं आपको मिलती रहें। आप हमको व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, आप लोग हमसे व्हाट्सएप पर भी जुड़ सकते हैं। व्हाट्सएप पर जुड़ने के लिए यह एट थाउजेंड कर दीजिएगा, ठीक है, eight six five zero four five eight triple zero. बाकी आप हमारा Telegram चैनल है, Facebook है, जितनी भी चीज़ें हैं सबसे जुड़े रहिए, जिससे क्लास की सूचनाएं आपको मिलती रहे, ठीक है। Telegram पर जरूर जुड़िएगा, जिससे क्लास की सूचना, पीडीएफ नोट्स आपको मिले। और session को अधिक से अधिक शेयर कीजिएगा। अभी तक अगर session को लाइक नहीं किया है तो कर लेना चाहिए था, शेयर जरूर कीजिएगा जिससे अधिक से अधिक लोग जुड़ सकें। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, अर्थात इस क्लास को हम कल आगे।